हाँ जी, good evening, welcome to today session जिसमें हम डिस्कस क्या करने वाले हैं। Will be discussing about TDS, TCS, advance tax. ये वाला जो हमारा चैप्टर है उसको स्टार्ट करेंगे, और जो हमारा क्वेश्चंस बैच डेली बेसिस पे चल ही रहा है जिसमें हमने काफ़ी सारे चैप्टर्स कर भी लिए, जैसे कि PGBP, capital gains assessment procedure वगैरह वगैरह, एनआर टैक्सेशन भी कर लिया था। उसी को चालू कर रहे हैं, उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं और दूसरे चैप्टर पे आ रहे हैं which is TDS, TCS and advance tax. इस चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, लाइव बेसिस पे करेंगे और यूट्यूब पे ही करने वाले हैं। जल्दी से एक बार स्केड्यूल को देख लीजिएगा और उसको देखने से पहले एक बार मुझे यूट्यूब के चैट सेक्शन पे बता दीजिए that class में आपको कोई भी इशू तो नहीं आ रहे, चाहे ऑडियो में, चाहे वीडियो में, चाहे कहीं पे भी। एक बार मैं भी क्लास को खोल के देख लेता हूँ कि कहीं कोई इशूज़ तो नहीं है। कोई इश्यूज होंगे तो पहले उनको रिजॉल्व कर दूंगा, उसके बाद क्लास को रिज्यूम करेंगे। Okay, I can see that the class is live, students are live too, and the chat box is there too. Perfect. Good evening ji, good evening. सबसे पहली अटेंडेंस लगा रखी है शालिनी ने। Good evening Shalini, Govind, Shaurya, Manisha, Kritika, AV vlogs, Vaibhav and Preet. Good evening everyone, happy new year Vaibhav. आप अभी ऑनलाइन आए हो? जी एवी व्लॉग्स बिल्कुल अभी ऑनलाइन आया हूँ मैं, दो मिनट पहले ही। Good evening Manmohan. चलिए स्केड्यूल देखिए, सारे के सारे स्टूडेंट्स नज़र डालिए। मैंने आपको पिछली बार जब स्केड्यूल दिखाया था लास्ट कल वाली क्लास में, उसमें डेट्स में हल्का सा हेर फेर हो, हो रखा था। यहाँ पे मैंने डेट्स को सही करवा दिया है। तो डेट्स देखिए सारे के सारे स्टूडेंट, आज आपकी TDS, TCS, advance tax ये वाली क्लास हो रही है। अच्छा खासा बड़ा चैप्टर है, काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं, तो एक एक घंटे के तीन सेशंस हमारे लग जाएंगे सारी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने में। That is what I think, इतना टाइम लग जाएगा। तो ये तीन दिन इसको चलाएंगे, उसके बाद मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स दो दिन इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद टोटल इनकम इसके क्वेश्चंस की तरफ बढ़ जाएंगे। Just give me a second, I put it on silent. उसके बाद what we'll do is, उसके बाद हम transfer pricing इस वाले चैप्टर पे आ जाएंगे और दो दिन इस पे लगाने वाले हैं। उसके बाद देखते हैं क्या क्या चीज़ें रह जाती हैं, कैसे कैसे आपका सिलेबस बेस्ट तरीके से कंप्लीट करवाया जा सकता है, एंड अकॉर्डिंगली मैं क्लासेस निकालता रहूँगा, आपके पेपर तक क्लासेस चलते रहेंगी। सारी की सारी क्लासेस आपको यूट्यूब पे होती दिख रही है। नौ बजे का हमारा जो यूजुअल टाइम है उसी पे डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। जब जब अनअकैडमी पे कोई भी स्पेशल क्लास आपके लिए आएगी वो भी मैं आपको बता दूंगा। इस दिन पे यहाँ पे इस इस टॉपिक के रिस्पेक्ट में क्लास होने वाली है, आप अपडेटेड रहिएगा। उसके साथ साथ एक बार जल्दी से देख लीजिए हमारी कौन सी कौन सी क्लास कहाँ कहाँ पे हो रही है, ताकि आपको एटलीस्ट पता रहे कि ये ये बैचेस चल रहे हैं। This is for the new users, बाकी यूजर्स को तो पता ही है जो डेली बेसिस पे आते हैं। सबसे पहले आपका एक प्लस कोर्स चल रहा है, यानी कि subscription based course which is a fast track course for May 2021 onwards attempts. जिन भी स्टूडेंट की मई 21 या उसके बाद अटेम्प्ट आ रही है, उनको लगता है वो पूरा सिलेबस हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं, क्लास ए से लेके, मतलब क्लास नंबर वन से लेके लास्ट क्लास तक, from topic number eight topic number Z, वो सारे के सारे स्टूडेंट्स इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। They can enjoy our classes for all of the subjects जो भी हम पढ़ाते हैं। और हमारे साथ साथ there are other CA final educators too on Unacademy जिनकी क्लासेस का फायदा उठा पाएंगे once you take the subscription.
उसके साथ साथ अगर आपको लगता है आपकी जैन 21 Attempt है और आप हमारे साथ ICAI के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो you can avail the benefit of this particular batch which is totally free of cost. इसके लिए आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसकी जितनी भी क्लासेस यूट्यूब पे होंगी सारी की सारी फ्री होंगी और जितनी भी अनअकैडमी के एप्लीकेशन पे होंगी वो भी फ्री होंगी, not just for my subject, for all of the subjects जो भी हम सारे educators पढ़ा रहे हैं। अनअकैडमी की फ्री क्लासेस अवेल करने के लिए छोटा सा काम करना है, कोड है which is SAHILCA, वो अप्लाई कर दीजिएगा, फ्री क्लासेस अनलॉक हो जाएंगी, उनको आप देख पाएंगे। And regarding the batch, regarding the fact कि ये जो पेड बैच है आपका या फिर ये एक इंटर लेवल के स्टूडेंट्स के लिए पेड बैच है फॉर May 2021 Attempt जिसका नाम है योद्धा बैच, ये सारे educators पढ़ा रहे हैं। ऐसे ही एक वार्म अप बैच के नाम से नवंबर 2021 Attempt के लिए सी इंटर लेवल के स्टूडेंट्स के लिए निकाला गया है batch which is called warm up batch, जिसमें ये सा-, ये सारे educators पढ़ा रहे हैं। तो फ्री क्लासेस तो आप समझ गए कैसे कैसे अवेल करनी है, पेड क्लासेस अवेल करने का तरीका क्या है एक बार जल्दी से उस पर भी नज़र डाल लीजिए। देखिए सबसे पहला स्टेप है अपने डिवाइसेस के प्ले स्टोर पे सर्च करिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप और उसके बाद उसको इंस्टॉल कर लीजिए। आफ्टर you do that उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि कौन से एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, वहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा CA Final. Once you do that उसके बाद प्लस कैटेगरी को जो कि हमारी सब्सक्रिप्शन वाली प्लेटफॉर्म है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा, then get subscription पे क्लिक कर लीजिएगा। Once you do all of this उसके बाद आपको प्राइसिंग दिखा दी जाएगी जो कि विदाउट अप्लाइंग कोड इतनी निकल के आती है, और अगर आप ये कोड अप्लाई कर देते हैं which is SAHILCA तो प्राइसिंग आपकी कुछ ऐसी सी निकल के आ जाती है, यानी कि 10% डिस्काउंट लगने के बाद ये इफेक्टिव प्राइसेस निकल के आते हैं, जिनको अगर हम एनालाइज करें तो 24 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन आपको 1500 रुपीज़ पर मंथ की इफेक्टिव कॉस्ट पे मिल जाता है। कैसे? 36,000 rupees for 24 months. And this price, whether you talk about this और दिस और any other price, you don't have to pay it at once, आप पार्ट्स में भी पे कर सकते हैं। Last but not the least, जितनी भी हमारी क्लासेस हैं पेड फ्री वगैरह वगैरह सबकी अगर आपको डायरेक्टरी चाहिए, एक जगह पे मिल जाए कि कौन से टॉपिक की क्लास कहाँ पे ली, ली गई है, ये कंफ्यूजन ना हो कौन सी यूट्यूब पे कौन सी अनअकैडमी पे, तो ये लिंक आपके लिए बनाया गया है। इस पे जाइए, ICAI की रिसोर्सेज, हमारी क्लासेस के लिंक्स, बहुत कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, उसका फ़ायदा अच्छे से उठाइए। This is the first link for all of the CA Final students जो कि ऐसा बनाया गया है for all of the subjects, not just any single subject. And lastly, जितनी भी क्लासेस होती हैं उनसे अपडेटेड रहने के लिए यूट्यूब पर फॉलो करते रहिएगा, कौन सी क्लास कब आ रही है, टेलीग्राम पे देखते रहिएगा, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको जो स्केड्यूल बताता है, बताया जाता है हर क्लास में, उसको फॉलो कर लीजिएगा। That's about it. चलिए सारी की सारी चीज़ें हो गई, अब बढ़ते हैं आगे। सर के पास मफलर्स का कलेक्शन है। सर फुल क्लास अवेलेबल है क्या टीडीएस का अनअकैडमी पे? मनमोहन अभी तो नहीं है, बहुत जल्दी आ जाएगी, बहुत जल्दी हो जाएगी। डे चेंज नहीं करवाया आपने, करवा तो दिया मधु। डेट गलत हो रखे हैं क्या यहाँ पे? डेज सेकेंड जैन के आगे फ्राइडे गलत लिखा है क्या? मुझे पता भी नहीं होता कब मंडे होता है कब फ्राइडे होता है, हमारे लिए क्या मंडे क्या संडे। अच्छा डे रह गए। <laughs> चलिए डे भी चेंज करवा दूंगा। अभी आप डेट पे और टॉपिक फो-, पे फोकस करिए, मैं कॉलम ही उड़वा दूंगा, फ़ायदा कुछ देता नहीं है, फालतू की कन्फ्यूजन और होती है। <laughs> टुडे is Saturday. ठीक है मधु, मैं चेंज करवा लूँगा। गुड इवनिंग जी, good evening Asmita, happy new calendar year 2021, same to you Kumar Sanu.
रुमाल ले लिया, ए भाई रुमाल ले लिया। Thanks for the appreciation दोस्त जी, good evening. Background now, background noise आ रही है आपको? हीटर चल रहा है, रुकिए एक सेकंड रुकिए, मैं करता हूँ इसको बंद। <clears throat> अब ठीक है? हीटर चल रहा था, दिल्ली की सर्दी में ना क्लास लेनी थोड़ी मुश्किल हो जाती है। गुड इवनिंग स्वाति। चलिए स्टार्ट करते हैं। सारे के सारे स्टूडेंट्स स्क्रीन की तरफ देखिएगा। अरे कोई नहीं, झेल लेंगे, ये है ना, ये साथ दे देगा मेरा सलमान, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए जी, सारे के सारे स्टूडेंट्स अपने स्क्रीन पे क्वेश्चन को देखिए जो कि आपको दिख रहा है। L L limited paid leave travel facility to its employees and उसने कंसिडर करी एग्जेम्पशन अंडर सेक्शन 10(5 जो कि लीव ट्रैवल फैसिलिटी पे मिल जाती है based on a self declaration जो कि फर्निश करी थी एम्प्लॉय ने। ठीक है जी। The assessing officer held that the company as an employer ought to have verified the genuineness of the claim of the exemption by obtaining from them the proof of actual expenditure incurred by availing leave travel facility. According to AO, uh, accordingly, the AO treated the assessee company as assessee in default. Decide करिए correctness of the action. दो दो चीज़ों की बात करते हैं। सबसे पहले मुझे ये चीज़ बताइए, क्या कभी भी एम्प्लॉयर को जिसको टीडीएस काट के पेमेंट करनी होती है, एम्प्लॉय अगर बताता है मैंने ये ये खर्चे क्लेम करे हैं लीव ट्रैवल फैसिलिटी, मैंने इतना इतना उस पर खर्चा करा था लीव के ट्रैवल पे, तो वो ट्रैवलिंग कॉस्ट के लिए क्या आपको कुछ ना कुछ बिल्स डिमांड करने पड़ते हैं एज अ रूटीन, uh, जॉब कि भाई मुझे बिल्स दो नहीं तो मैं क्लेम नहीं करने दूंगा? क्या कोई प्रूफ लेने की ज़रूरी, अ, ज़रूरत थी एम्प्लॉयर को या फिर नहीं थी? गुड इवनिंग पीके, आज बारिश भी हुई है। <laughs> स्वाति, दोनों में से एक ही मिलता है, या तो वीआरएस का आपको बेनिफिट मिलता है या फिर सेक्शन 89 का बेनिफिट मिलता है। मैं आपको किसी और क्लास में समझा दूंगा, इस क्लास में अगेन सेक्शन कुछ और चालू हो जाएगा और मतलब मुझे बताने में दिक्कत नहीं है, लेकिन सिर्फ मैं आपके डाउट को केटर कर रहा हूँ, बाकी जो बच्चे बैठे होंगे उनका टाइम वेस्ट होएगा ना। आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको आंसर कर दूंगा, या फिर किसी जेनरिक डिस्कशन में जब हम सैलरी हेड को पढ़ रहे होंगे तब कर लीजिएगा। बाप रे, हीटर भी इतनी ठंड, सर कोलकाता आ जाओ, ठंड नहीं है इधर। <laughs> मनमोहन कह रहे हैं सर जैकेट, मफलर, ऊपर से हीटर भी, ऐसी ठंड पड़ रही है क्या दिल्ली में? पड़ रही है, ऑलमोस्ट 0 डिग्रीज पहुंच रखा है। बताइए, एम्प्लॉयर को वेरीफाई करने की ज़रूरत है आपके हिसाब से या फिर नहीं है? येस और नो। उनको प्रूफ डिमांड करने की ज़रूरत थी या फिर अननेसेसरली ज़्यादा ही एप्रीहेंसिव हो रहे थे, मतलब ज़रूरत कुछ खास नहीं थी, ज़रूरत थी या नहीं थी बात उसकी हो रही है।
बिल्कुल सही थी, बिल्कुल सही बात है, ज़रूरत थी, which is why what the answer is going to be. इस पर्टिकुलर केस में आपने उस इंसान को खर्चा क्लेम करने दिया on the basis of this leave travel facility जो भी एम्प्लॉय ने यूज़ करी थी। आपकी गलती है, किसकी? एम्प्लॉयर की। हमने स्पेसिफिकली आपको सेक्शन 192 में लिख के बता रखा है कि कुछ कुछ चीज़ों के रिस्पेक्ट में आपको डिमांड करने हैं, डॉक्यूमेंट्स डिमांड करने हैं। एक सेकंड रुकिए, डॉक्यूमेंट्स डिमांड करने हैं, प्रूफ डिमांड करने हैं, और इनकम टैक्स रूल्स में स्पेसिफिकली ये वाला खर्चा हमने लिख रखा है, विच इज़ वाई इसके रिस्पेक्ट में आपको डिमांड करना ही पड़ता प्रूफ, उसके बिना आप डिडक्शन प्रोवाइड नहीं कर सकते थे। आपने नहीं करी है, आपने ऐसे ही पेमेंट कर दी है, दिक्कत आपने कर दी है, आपने कुछ ना कुछ यहाँ पे इशू कर दिया है, किसके लिए? सरकार के लिए, क्योंकि आपने उस पर्टिकुलर अमाउंट पे टीडीएस नहीं काटा होगा, एक्सपेंस की वजह से कुछ ना कुछ रिड्यूस हो गई होगी ना टैक्सेबल इनकम, तो आपकी गलती यहाँ पे निकल के आती है। Assessing officer is totally correct, perfect, बहुत बेसिक सी चीज़ थी। Sir, if concern is not required for tax audit, still is there a mandatory, is it mandatory to deduct TDS under section 192? <clears throat> क्या हो रहा है मेरे गले को? अंजू का क्वेश्चन आया कि अगर जो भी बिजनेसमैन था, एम्प्लॉयर था, उसका एंटरप्राइज, उसको टैक्स ऑडिट करवाने की ज़रूरत नहीं है, तब भी क्या टीडीएस काटना पड़ेगा सेक्शन 192 में? आंसर करिए सारे के सारे स्टूडेंट्स। एक और क्वेश्चन निकल के आ गया, अंजू का क्वेश्चन का आंसर करिए, तब तक मैं दूसरा क्वेश्चन निकाल रहा हूँ। ओके, दूसरा क्वेश्चन निकल गया है, बताइए जी। सर कल जैसे सेशन लेते रहना। ओके, अच्छा, अच्छा लगा आपको सेशन शौर्य? बिल्कुल लेता रहूँगा, नो इश्यूज। होनी चाहिए कभी कभी गपशप भी होनी चाहिए, पढ़ाई भी इंपॉर्टेंट है, गपशप भी इंपॉर्टेंट है। Yes no yes yes no. अच्छा, मतलब ये जो क्वेश्चन है ये बहुत लोगों के दिमाग में चल रहा है। <clears throat> बिल्कुल सही चीज़ बोली ca final क्विक रिकैप ने। सेक्शन 192 में ऐसी कोई चीज़ नहीं लिखी है, टैक्स ऑडिट करवाया हो नहीं करवाया हो कहीं नहीं लिखा। आप सैलरी की पेमेंट कर रहे हैं, रेजिडेंट को कर रहे हैं, टीडीएस आपको काटना पड़ेगा, दैट्स अबाउट इट, और कुछ नहीं लिखा है सेक्शन 192 में। खुद से फीड इन मत करने लग जाइए इन्फॉर्मेशन को। हम इंटरप्रेट करने वाले लोग हैं, लॉ बनाने वाले लोग, हम लेजिस्लेटर्स नहीं हैं। So let us try not to make something inside the section, let us try not to incorporate something in the section which is not written over there. Tax audit की वहाँ पे कोई बात नहीं लिखी है, विच इज़ वाई आप इस केस में भी क्या करने वाले हैं, टीडीएस डिडक्ट करने वाले हैं, चाहे टैक्स ऑडिट क्यों ना हो रहा हो, हो रहा हो नहीं हो रहा हो, फर्क नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इलस्ट्रेशन नंबर 2। मिस्टर शर्मा, अच्छा एक चीज़ मुझे बताइएगा, मैंने आज हल्की सी आवाज़ कम करी है बिकॉज पिछले सेशन में काफ़ी ज़्यादा तेज़ थी, फटने लग जाती है उस केस में आवाज़, तो मैंने थोड़ी सी कम करी है। अगर आपको एक्चुअली कम लग रही हो कि नहीं सर सुनने में दिक्कत हो रही है, तेज़ कर दो वापस, बता दीजिएगा। Thanks for the appreciation Shaurya.
Correct correct correct. देखिए illustration number 2, mister Sharma, CA final quick recap, बहुत शानदार चीज़ लिखी है आपने। आपको अगर इतना प्रिसाइजली याद है कि कौन से कौन से सेक्शन में इन्वॉल्व है वो वाली कंडीशन, तो बहुत अच्छे तरीके से आपने इस चीज़ को लर्न कर रखा है। वैसे 194 सी में हल्की सी डिफरेंट कंडीशन है, टैक्स ऑडिट से रिलेटेड नहीं है। 194 एच आई जे ए, इन चारों के अंदर टैक्स ऑडिट से रिलेटेड कंडीशन है। बिल्कुल सही बोला आपने। Mister Sharma, an employee of ABC Limited since tenth April 2016, उन्होंने रिजाइन कर दिया कब? 31/3/2020 को, एंड उन्होंने विड्रॉ, विड्रॉ करे कितने? 60,000 rupees being the balance in employee provident fund account. ठीक है, रीजंस के साथ बताइए वेदर टीडीएस के जो प्रोविजंस हैं, यानी कि चैप्टर नंबर 17 बी के प्रोविजंस, ये अट्रैक्ट होते हैं या फिर नहीं होते हैं। And lastly what is the net amount which is receivable by the payee mister Sharma. तो पहले तो बताइए टीडीएस कटेगा या फिर नहीं कटेगा, येस और नो। कितना निकल के आएगा टीडीएस वो आपसे बाद में पूछा जाएगा। अभी बताइए टीडीएस कटेगा या फिर नहीं कटेगा। ओके, परफेक्ट, सब सही आंसर दे रहे हैं। जिन्होंने पिछले क्वेश्चन का आंसर दे दिया है उसका वो इसका भी आंसर दे दीजिए कि कितना नेट अमाउंट मिलने वाला है मिस्टर शर्मा को, नेट अमाउंट कितना मिलने वाला है। 54,000। रमेश ने एक छोटी सी चीज़ लिखी कि टीडीएस डिडक्ट होगा 10,000 रुपीज़ पे, यानी कि 50,000 से ऊपर जितना विड्रॉ करा गया है उस पे टीडीएस डिडक्ट होने वाला है। नहीं रमेश, ऐसा नहीं होता। टीडीएस के जितने भी सेक्शंस हैं जिनमें कोई भी थ्रेशोल्ड आपको प्रोवाइड कर रखी है, it is a threshold, it is a condition, not an exemption. Condition और एग्जेम्पशन में डिफरेंस क्या होता है? कंडीशन बोलती है कि इतने तक अमाउंट अगर आप, आप दे रहे हैं किसी भी इंसान को, टीडीएस काटने की जरूरत नहीं है, इससे ज़्यादा देंगे तो पूरे अमाउंट पे टीडीएस कट जाएगा। एग्जेम्पशन क्या होती है? इतने अमाउंट तक अगर आप किसी भी इंसान को पेमेंट कर रहे हैं, टीडीएस काटने की ज़रूरत नहीं है, इससे ज़्यादा की पेमेंट करेंगे तो इतने तक तो टीडीएस मत काटना, ऊपर वाले पे टीडीएस काट लेना। टीडीएस के सारे के सारे सेक्शंस आपके कैसे हैं? कंडीशनल थ्रेशोल्ड लिमिट्स आपको देते हैं। दे डू नॉट रिक्वायर कि थ्रेशोल्ड लिमिट के ऊपर अगर आपने पेमेंट करी है तो थ्रेशोल्ड तक एग्जेम्प्ट कर देना, वहाँ तक टीडीएस काटने की ज़रूरत नहीं है। But there are some TDS sections जो कि आपको एग्जेम्पशन दे देते हैं। नाम बता सकते हैं उस टीडीएस सेक्शन का जहाँ पे एग्जेम्पशन मिल जाती है?
प्रीत ने कुछ अपने सेक्शंस बताए, पता नहीं सही बता रहे नहीं बता रहे, बाकी स्टूडेंट्स बताने की कोशिश करी। प्रीत ने बताए हैं, बाकी स्टूडेंट्स बताने की कोशिश करिए। कौन से सेक्शंस हैं जिनमें एग्जेम्पशन मिल जाती है, कंडीशन नहीं होती सिर्फ उन सेक्शंस की threshold limit. Which sections are those? 192A तो नहीं है, 194M नहीं है, 192D नहीं है, 194N सही जवाब, 194IA, 194IB, अलग अलग जगह पे कंफ्यूज होते हुए स्टूडेंट्स। 192N, 192N कौन सा सेक्शन है? ऐसा कोई सेक्शन ही नहीं होता, सेक्शन सही लिखिए। <laughs> One five B B D A in excess of 10 lakhs, बिल्कुल सही बताया अंजू ने भी, बिल्कुल सही बताया। One five B B D A में जो 10% के रेट पे 10 लाख से ऊपर का डिविडेंड टैक्स होता है वो थ्रेशोल्ड लिमिट भी है 10 लाख की और एग्जेम्पशन भी है सॉर्ट ऑफ, वहाँ तक टीडीएस नहीं कटता है, टीडीएस कह रहा हूँ, टैक्स नहीं लगता है। परफेक्ट, मैं आपसे 194N वाला एग्जाम्पल ही चाह रहा था, आपने सही एग्जाम्पल दिया है। चलिए, तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारा हो गया। इसमें कोई भी आपकी एग्जेम्पशन नहीं थी, कंडीशन ही थी, 50,000 से ज़्यादा क्योंकि दे दिया गया है और यहाँ पे आपको 4 साल की ही सर्विस दिख रही है मोटे मोटे तौर पे। मोटे मोटे तौर पे क्या एग्जैक्टली 4 साल? अच्छा एग्जैक्ट तो नहीं है, टेंथ से स्टार्ट हुआ ना, फर्स्ट अप्रैल से स्टार्ट नहीं हुआ, तो 5 साल की सर्विस नहीं होती दिखी है, विच इज़ वाई विड्रॉल जो है वो टैक्स होने वाला है। और अगर टैक्स होने वाला है तो 192A वो आपको रिक्वायर करेगा कि आपको टीडीएस काट के पेमेंट करनी है। कितने रेट पे? 10% के रेट पे। क्यों? 50,000 से ज़्यादा की आपने पेमेंट कर दी है, तो पूरे अमाउंट पे मैं 10% के रेट पे टीडीएस काट दूंगा and 54,000 rupees net amount वो मैं पे करने वाला हूँ। That is what the answer is. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस चैप्टर में ना क्वेश्चंस करने में टाइम नहीं लगेगा, लेकिन क्वेश्चंस बहुत सारे निकल के आएंगे, तो उसके लिए तैयार रहिएगा, टाइम नहीं लगने वाले इसमें हमें, बहुत जल्दी जल्दी होंगे क्वेश्चंस, क्योंकि या तो आते हैं या फिर नहीं आते, लिमिट्स की बात हो रही है ना। देखिए जी, examine the TDS implications under section 194A in the cases mentioned here under. नीचे 194A बताइएगा लगेगा या फिर नहीं लगेगा। देखिए आपके लिए कितना सिंपल कर दिया, एक ही सेक्शन के बारे में सोचना है, बस इंटरेस्ट देखिए और बताइए टीडीएस काटा जाएगा या फिर नहीं काटा जाएगा। फर्स्ट केस देखिए, फर्स्ट अक्टूबर 2019 को मिस्टर हरीश ने, जिनकी ये 40 साल की है, उन्होंने 6 महीने का एफडी, वो एफडी के अंदर इन्वेस्ट करा, 10 लाख रुपए का एफडी था, 9% का उस पर इंटरेस्ट आने वाला था, इसके साथ इन्वेस्ट करा है पैसे को। एफडी मैच्योर हो जाता है कब? 31 मार्च 2020 को, तो साल के दौरान ही मैच्योर भी हो गया है। अब आप थोड़े मैच्योर होकर आंसर दीजिए कि इस केस में टीडीएस कटेगा या फिर नहीं कटेगा, यस और नो।
हम्म, स्वाति आप 192 ए की बात कर रही हैं, 194 ए की बात कर रही हैं। Yes yes yes, to be deducted, okay. जो भी स्टूडेंट्स येस बोल रहे हैं ना, येस की जगह अमाउंट बता दीजिए, वो ज़्यादा बेटर आंसर निकल के आएगा। येस की जगह अमाउंट बताइए, और अगर आप कहते हैं टीडीएस नहीं कटना चाहिए तो फिर नो लिख सकते हैं आप। बिल्कुल सही जवाब। इस केस में टीडीएस कटने वाला है। 194 ए का रेट तो हमें पता ही है, 10% का रेट है। 9% के रेट के हिसाब से 10 लाख रुपए पे 90,000 का इंटरेस्ट निकल के आ जाता, लेकिन ये सिर्फ 6 महीने के लिए एफडी आपकी रखी गई थी, तो 90,000 नहीं 45,000 का इंटरेस्ट निकल के आएगा। उस पर 10% का रेट, 4,500 का आपका इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कह रहा हूँ, 4,500 रुपीज़ का टीडीएस आपको काट के पेमेंट करनी होगी 40,500 रुपीज़ की। 194 ए अगर पढ़ते हैं तो ये किसी भी एक्सेप्शन के अंदर लाई नहीं करता, एंड बाकी जितनी भी चीज़ें ट्रिगर होनी चाहिए, थ्रेशोल्ड लिमिट वगैरह वगैरह, सब कुछ ट्रिगर हो जाती हैं। नेक्स्ट चीज़ देखिए, 1/6/2019 को मिस्टर गणेश ने, जिनकी एज 45 इयर्स की थी, उन्होंने 3 9 मंथ फिक्स डिपॉजिट्स करे हैं 3-3 लाख रुपए के each, carrying 9% interest with Dwarka branch, Janakpuri branch and Rohini branch of X Y Z bank, जो कि सी बी एस अडॉप्ट करके बैठा है। एफ डीज मेच्योर हो रही हैं 28/2/2020 को। गुड क्वेश्चन, बताइए टीडीएस कटेगा या नहीं? अगर कटेगा तो अमाउंट बताइएगा, नहीं तो नो लिखिएगा। अच्छा क्वेश्चन है। देखिए बेसिक से धीरे धीरे लेवल बढ़ाया जा रहा है आपके लिए, एंड चीज़ें हल्की सी कॉम्प्लिकेटेड होंगी। थिंक अबाउट इट एंड बताइए। पहले तो सारे के सारे स्टूडेंट्स मुझे थ्रेशोल्ड लिमिट बत-, बताइए इस केस में कितनी लग रही है, थ्रेशोल्ड लिमिट कितनी है? Thanks for the appreciation Sam. क्या बात है, अस्मिता ने पहले ही, मेरे पूछने से पहले ही आंसर कर दिया है। 40,000 रुपीज़ की लिमिट है, बिल्कुल सही जवाब। टीडीएस कितना कटेगा कितना नहीं कटेगा ये बताइए। 40,000, correct, that is what the correct answer is. 10,000 नहीं है लिमिट इस केस में, 40,000 रुपीज़ की लिमिट है। सबका मिलाकर देखा जाएगा, मनमोहन ने बोला सबका मिलाकर, तीनों ब्रांचेस का मिलाकर देखा जाएगा। ठीक है, देखते हैं मनमोहन सही है या फिर नहीं। टीडीएस बताइए, टीडीएस अगर कटेगा तो कितना कटेगा?
मुझे मल्टीपल स्टूडेंट्स दस हज़ार की लिमिट लिखते क्यों दिख रहे हैं? दस हज़ार की तो लिमिट है ही नहीं ना वन नाइन्टी फोर ए के अंदर। मोस्ट केसेस में नहीं है, कुछ एक्सेप्शंस में है, बट नॉर्मल जनरल लिमिट की अगर आप बात करते हैं तो पाँच हज़ार, चालीस हज़ार और पचास हज़ार, तीन लिमिट्स आपकी निकल के आती है। वैभव अभी दिखाता हूँ मैं आपको, हमने आईसीआई का मॉड्यूल खोल रखा है, मैं आपको खोल के दिखा दूंगा। नमस्कार प्रशांत, नमस्कार। सिक्स जीरो सेवन फाइव, तीनों के तीनों जो डिपॉजिट्स थे तीन तीन लाख रुपए के, तो टोटल मेरे डिपॉजिट्स कितने निकल के आ जाएंगे? नौ लाख रुपए के। नौ लाख रुपए के मेरे डिपॉजिट्स निकल के आ गए। नाइन परसेंट से मल्टीप्लाई करूंगा, नाइन मंथ्स के लिए निकालूंगा तो multiplied by nine divided by twelve, मेरे पास फिगर निकल के आ जाएगी, जो कि आई एम प्रेज्यूमिंग आपने सही निकाली होगी। सिक्स जीरो सेवन फाइव कैसे निकल के आई होगी? उस फाइनल फिगर पे, इंटरेस्ट की फिगर पे टेन परसेंट अप्लाई करके, एंड आप सबने सही निकाला होगा जी। पहले हुआ करता था, करेक्ट करेक्ट करेक्ट, टेन थाउजेंड बहुत पहले हुआ करता था जनरल लिमिट के अंदर। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, बैंक की भी बात हो गई है। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं इस केस को। वन फोर ट्वेंटी नाइनटीन, मिस्टर राजेश थर्टी फाइव ईयर्स के थे, एक साल का रेकरिंग डिपॉजिट, उसमें अस्सी हज़ार रुपये इन्वेस्ट करे थे पर मंथ बेसिस पे at eight percent per annum with P Q R bank. The recurring deposit matures on thirty one three twenty twenty. Very very important question, very very important. Importance increase होते जा रही है, बिल्कुल हलवा क्वेश्चन, थोड़ा better question and finally a good question. TDS बताइए कितना कटेगा, कितना अमाउंट बताइएगा, अमाउंट निकाल के बताइए कितना टीडीएस कटेगा। तब तक मैं पानी डाल लेता हूँ। दोस्त जी आपका आंसर क्या निकल के आ रहा है आप मुझे बताइए, मैं बताऊंगा आप कहाँ पे गलती कर रहे हैं। टीडीएस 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 का अमाउंट निकाला गया है फोर वन सिक्स जीरो, ओके, एंड कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं नो टीडीएस, नो टीडीएस।
नहीं नहीं, नो टीडीएस नहीं है निनद, कंफ्यूज मत होइए। कुछ स्टूडेंट्स को लग रहा है नो टीडीएस, लेकिन है नहीं नो टीडीएस। जिन्होंने भी नो टीडीएस बोला है ना, उनके दिमाग में चल क्या रहा है कि ये अस्सी हज़ार रुपये का एक ही डिपॉजिट है। ये भाई साहब एक डिपॉजिट नहीं है, पर मंथ डिपॉजिट्स करे जा रहे हैं। हर महीने डिपॉजिट पे डिपॉजिट अस्सी अस्सी हज़ार रुपये का करा जा रहा है। आपने एक डिपॉजिट माना होगा, इंटरेस्ट निकाल लिया होगा और आपको लग रहा होगा कि आपने सही आंसर निकाल लिया है। सोच के देखिए, इतना हलवा क्वेश्चन देखिए आईसीआई। जब मैं आपको स्पेसिफिकली बोल रहा हूँ बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, तो कुछ तो डिफिकल्टी वाली चीज़ होगी ना, हमेशा नहीं घुमा रहा होता मैं आपको। यहाँ पे आपकी लिमिट कितनी लगती है? चालीस हज़ार रुपये की लिमिट लगती है। और इन वाले डिपॉजिट्स पे भी, रिकरिंग डिपॉजिट्स पे भी वन नाइन्टी फोर ए लग जाता है आपका। तो चालीस हज़ार रुपये की आपकी लिमिट है, उससे ज़्यादा अगर इंटरेस्ट दिया गया होगा तो ही टीडीएस वाले प्रोविजंस लगेंगे। अस्सी अस्सी हज़ार रुपये हर महीने दिया जा रहा है आठ परसेंट के रेट पे, आठ परसेंट पर एनम के रेट पे। रिकरिंग डिपॉजिट मैच्योर कब हो रहा है, कब हो रहे हैं? Thirty one three twenty twenty को। कब से स्टार्ट करा था वन ईयर डिपॉजिट्स, इसमें जमा करना कुछ भी पैसा वन फोर ट्वेंटी नाइनटीन को स्टार्ट करा था। अब आपने यहाँ पे एज्यूम क्या करा है, महीने के एंड में स्टार्ट करा है या फिर महीने के स्टार्टिंग में स्टार्ट करा है? अस्सी अस्सी हज़ार रुपये जो दिए जा रहे हैं ये महीने के स्टार्टिंग में आप मान रहे हैं या फिर महीने के एंड में मान रहे हैं कि तब दिए जा रहे हैं? Simple interest N N plus one divided by two equals to seventy eight. Correct correct correct. Month के स्टार्टिंग में मान रहे हैं, मंथ के एंडिंग में मान रहे हैं, डिपॉजिट कब मान रहे हैं उसके हिसाब से इंटरेस्ट चेंज हो जाएगा आपका, स्टार्टिंग में या फिर एंडिंग में। नहीं, कोई अलग से एक्सेप्शन नहीं है मैंने, आपका रिकरिंग डिपॉजिट भी टाइम डिपॉजिट की डेफिनेशन में आ जाता है, which is why one ninety four A उस पर भी लग जाता है। बिल्कुल स्टार्टिंग से मानना पड़ेगा, क्यों उन्होंने दे रखा है भाई आपको ये फर्स्ट अप्रैल को जब पहली इंस्टॉलमेंट आपने इन्वेस्ट करी थी अस्सी हज़ार रुपये में, अस्सी हज़ार रुपये की, तो ऐसा नहीं हो सकता आने वाले सालों में आप एंड ऑफ द मंथ में इन्वेस्ट करने लग जाएंगे। तो स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में अब आपको देखिए इंटरेस्ट कैलकुलेट करना कैसे था, इस क्वेश्चन की जान ही वहां पे थी जो कि मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ। देखिए जी, मैंने पहले अस्सी हज़ार रुपये इन्वेस्ट करे थे, ये मान लीजिए मैंने बारह महीने बना दिए हैं, तो पहले एटी के यहाँ पे इन्वेस्ट करे गए थे and it remained invested for twelve whole months. Then eighty के डिपॉजिट करे गए थे, it remained invested for eleven months. ऐसे चलते चलते आपकी लास्ट इंस्टॉलमेंट निकल के आएगी एटी के की, जो कि इन्वेस्टेड रही होगी कब तक, एक महीने के लिए। तो आपको ये छोटी सी चीज़ करनी थी। इस पर आपको बेसिक जीपी लगाना है, जीपी का फॉर्मूला लगाना है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का, एंड आपका आंसर निकल के आ जाएगा कि एटी के पे अगर आप नाइन परसेंट था, कितना परसेंट था, एट परसेंट था, एट परसेंट के रेट पे बारह महीने तक इन्वेस्टेड रखते हैं, कितना इंटरेस्ट निकल के आ जाएगा। एटी के को आठ परसेंट के रेट पे ग्यारह महीने इन्वेस्ट करके रखते हैं, कितना निकल के आ जाएगा। ऐसे चलते चलते आपको एक महीने तक चीज़ को पहुंचा देना था।
एंड आपका आंसर निकल के आ जाता कितना आंसर है कितना आंसर नहीं है। तो सारे के सारे स्टूडेंट्स बताइए जिन्होंने भी सही से इसको अप्लाई करा था कितना आंसर निकल के आ रहा है। हम्म, देवश्री, टोटली डिपेंड्स ऑन आपने स्कूल कब क्वालिफाई करा है। I guess 21 की एज आईसीएआई ने दे रखी है कि उससे पहले वो ca का सर्टिफिकेट किसी को नहीं देते। अगर आप अचीव कर भी लेते हैं तो भी ca final examination clear भी अगर आप कर लेते हैं, स्कूलिंग बहुत जल्दी खत्म कर ली, 12 साल की एज में आपने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है, जो कि हो सकता है होम स्कूलिंग के केसेस में, तो उस केस में भी आईसीएआई आपको डिग्री ग्रांट नहीं करने वाली जब तक आप 21 के नहीं हो जाते। तो I think that is what the age is. बताइए सारे के सारे students, what is the figure of TDS that you are getting और द इंटरेस्ट, कुछ भी बता दीजिएगा। 80,000 multiplied by 8% multiplied by 1 by 12 equals to five three triple three point three three multiplied by 78 months. ये भी कर सकते हैं आप, इसका एपी निकाल सकते हैं। 1 plus 2 plus 3 plus 4 last term को ले लीजिएगा 12 मंथ्स, और एपी निकालने के बाद एरिथमेटिक प्रोग्रेशन निकालने के बाद यही फिगर निकल के आ जाएगी जो कि शालिनी बता रही हैं। ये ज़्यादा बेटर तरीका होगा। 78 मंथ्स आपके निकल के आ जाएंगे एंड 78 मंथ्स जो निकल के आ जाते हैं उसको 80 के से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, multiplied by 8% of course, and answer निकल के आ रहा है 41,600 का इंटरेस्ट आपका निकल के आ रहा है, जिस पे टीडीएस आप कितने रेट पे लगाएंगे, 10% के रेट पे लगाएंगे। और लगाएंगे क्यों, this is exceeding the limit of 40,000 जो भी आपको थ्रेशोल्ड लिमिट की तरह दी गई थी। बाई चांस हल्का सा एक्सीड कर गया, विच इज वाई आपको टीडीएस यहाँ पे काटना पड़ेगा। क्या सबको क्लियर हो गया है? येस लिखेंगे तो बता दीजिएगा। शालिनी ने 78 मंथ्स कैसे निकाले, मैंने आपको बता दिया दोस्त जी। एरिथमेटिक प्रोग्रेशन का फॉर्मूला लगा दीजिएगा, 1 आपकी पहली टर्म हो जाएगी, सब टर्म्स में डिफरेंस कितने का हो जाएगा, 1 का हो जाएगा, 12 आपकी लास्ट टर्म हो जाएगी। सबको क्लियर हो गया है तो यस लिख दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Good evening Dilip. Sir second part में 10,000 की लिमिट है, ओके चलिए उसको भी देख लेते हैं। सेकंड पार्ट में स्वाति कहती हैं कि 10,000 की लिमिट होनी चाहिए, 40,000 की लिमिट नहीं होनी चाहिए। चेक कर लेते हैं, कोई इशू नहीं है। सेकंड पार्ट आपकी 3 ब्रांचेज हैं, सीबीएस वाली ब्रांचेज हैं, बैंक्स हैं, एफडीज करवाई गई थी इनकी जगह पे, तो एफडी करवाई गई है किसी न किसी बैंक में करवाई गई है। आपके हिसाब से क्या लिमिट होएगी, 40,000 की लिमिट होएगी या फिर 10,000 की लिमिट होएगी? सारे के सारे स्टूडेंट्स पहले खुद से बताइए, उसके बाद मैं आपको ऊपर ले जाके दिखा दूंगा। अपना तो मैंने आपको आंसर बता ही दिया था कि 40,000 की लिमिट होएगी, ऊपर ले जाके मैं आपको दिखा भी दूंगा जहां पे मेन सेक्शन है। देखिए स्वाति, आपको जो डाउट है वो बिल्कुल ही सेशन से रिलेटेड है, तो हम देखेंगे ज़रूर। ये देखिए स्वाति, ये जो चालीस हज़ार रुपये की लिमिट है आपकी, कब आती है? जब इंटरेस्ट आप दे रहे हो किस चीज़ पे? टाइम डिपॉजिट्स पे, जिसमें ऑफकोर्स इंक्लूड हो जाते हैं आपके फिक्स डिपॉजिट्स। और टाइम डिपॉजिट्स किसके साथ? कोई भी बैंकिंग कंपनी के साथ, कोई भी कोऑपरेटिव सोसाइटी के साथ which is engaged in the business of banking, या फिर फाइनली कोई भी पोस्ट ऑफिस के साथ अंडर नोटिफाइड स्कीम्स। और यहीं पे अगर इनमें जितना भी डिपॉजिट करा गया था इंटरेस्ट आ रहा है वो किसी रेजिडेंट एंड सीनियर सिटीजन को आ जाता है, जो कि दोनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। चालीस हज़ार की जगह लिमिट पचास हज़ार की हो जाती है। जनरल केसेस में आपकी लिमिट कितनी निकल के आती है? पाँच हज़ार की, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, विच इज़ वाई यहाँ पे आपकी चालीस हज़ार की लिमिट निकल के आ जाएगी। ऐसा नहीं होता वेब, ऐसा कहाँ पे लिखा है कोर बैंकिंग है तो उस केस में दस हज़ार की लिमिट हो जाएगी। नहीं, कोर बैंकिंग सीबीएस वाली अगर आप बात करते हैं कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस की, तो उसमें हमारा एनालिसिस इस क्वेश्चन में क्या निकल के आ रहा था, बस इतना सा निकल के आ रहा था कि तीनों ब्रांचेस की लिमिट्स आपको मिला के देखनी है। अगर सीबीएस वो फॉलो नहीं कर रहे होते तो मैं हर ब्रांच के लिए अलग अलग से लिमिट्स को असेस करता, तीनों की मिला के असेस नहीं करता, जिसके पीछे मैंने आपको क्लास में लॉजिक बताया भी था। एक बार दिखा भी देता हूँ, रुकिए मैं आपको। ये देखिए क्वेश्चन नंबर टू, लिमिट कितनी है? चालीस हज़ार की, नॉट टेन थाउजेंड। और वो तीनों कोर ब्रांच आपकी कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस जो होते हैं उनको फॉलो करने के पीछे आपका कॉन्सिक्वेंस क्या निकल के आएगा क्वेश्चन में, आपको तीनों ब्रांचेस मिला के देखनी पड़ेगी लिमिट एक्सीड हो रही है या फिर नहीं हो रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सारे के सारे स्टूडेंट्स। ओके देखिए, Maya Bank credited 7350,000 towards interest on the deposits in a separate account for macro monitoring purposes by using core banking solutions software. No tax was deducted at source in respect of interest on deposits, so credited even when the interest in respect of some depositors exceeded the limit of 40,000 rupees. AO ने डिसअलाउ कर दिया 30% of the interest expenditure. क्यों? क्योंकि interest on time deposits credited जब भी चालीस हज़ार से ज़्यादा का था, उन्होंने कहा टीडीएस आपको काटना चाहिए था, आपने नहीं काटा है। रेजिडेंट को करने वाली पेमेंट से हम forty A one A attract करके थर्टी परसेंट डिसअलाउंस अट्रैक्ट कर देते हैं और टीडीएस ना काटने की वजह से आपको पेनल्टी भी आपके ऊपर इंपोज कर देते हैं। क्या असेसिंग ऑफिसर सही है या फिर नहीं है सही? Thanks for the appreciation Shirish. बताइए, is the assessing officer correct, yes और नो?
The correct answer is the assessing officer is not correct because of this single line for macro uh, monitoring purposes only. यानी कि ये जो इंटरेस्ट डाला गया था, क्रेडिट करा गया था अकाउंट्स में, वो किसके लिए करा गया था? सिर्फ मैक्रो मॉनिटरिंग के लिए, सिर्फ ये असेस करने के लिए कितना इंटरेस्ट देना पड़ सकता है। क्या एक्चुअली क्रेडिट कर दिया गया उनके अकाउंट में? नहीं। क्या उनको पता चला जिनके भी लोगों को इंटरेस्ट मिलना था, क्या उनके अकाउंट में क्रेडिट हुआ वो अमाउंट? एक्चुअली उनको पता चला उनके पास पैसा आ गया इंटरेस्ट के नाम पे? नहीं, बस मैक्रो मॉनिटरिंग के लिए अपनी एंट्रीज में ये इंसान क्रेडिट करने लग गया था। अगर आप नॉर्मली बात करते हैं सेक्शन 194 ए की, वो रिक्वायर करेगा टीडीएस आपको काटना है, उसकी लैंग्वेज ही कुछ ऐ-, कुछ ऐसी है। बट अगर आप सर्कुलर को देख लेते हैं जो कि सरकार ने निकाल दिया था इस चीज़ को क्लैरिफाई करने के लिए, आपके लिए एम्पली क्लियर हो जाता है दैट इस केस में टीडीएस काटने की ज़रूरत नहीं है। तो बेसिक सा थ्योरेटिकल क्वेश्चन था, टीडीएस यहाँ पे नहीं कटना चाहिए। आपने खर्चा डिसअलाउ कर दिया, पेनल्टी लगा दी, सब रिवर्स करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सारे के सारे स्टूडेंट्स अपने स्क्रीन पे। हम्म, ओके, एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर मैट एएमटी कब होगा? मैट आपका होगा फिफ्थ और सिक्स्थ जनवरी को। एएमटी कोशिश करेंगे इसके साथ कर लें, अदरवाइज मैट के काफ़ी क्वेश्चंस हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। एएमटी कंपैरेटिवली इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ca final लेवल पे, कंपैरेटिवली इंपॉर्टेंट तो वो भी है। Mister Govind, he won the first prize in a lottery, uh, in a lottery tic-, ticket and the prize was a Maruti car worth 5 lakh rupees. What is the procedure to be adopted before handing over the Maruti car to Mister Govind? Question हल्का सा इनकम्प्लीट है, मैं आपको थोड़ा सा कंप्लीट करके दे देता हूँ, या फिर चलिए आप इसमें बताइए क्या लिखेंगे। आईसीएआई ने क्वेश्चन दिया ना आपको, अगर पेपर में यही क्वेश्चन मिल जाता है तो आप क्या लिख के आएंगे, प्रोसीजर क्या होना चाहिए। 5 लाख रुपए की गाड़ी देनी है मिस्टर गोविंद को। मैक्रो मॉनिटरिंग बताया ना प्रीत मैंने आपको क्या होता है। मैक्रो मॉनिटरिंग मोटे मोटे तौर पे ये हो गया कि आपको देखना है, असेस करना है आज इस पोजीशन पे जहां पे हम खड़े हैं कितना इंटरेस्ट मुझे देखने की जरूरत पड़ सकती है, देने की जरूरत पड़ सकती है। डेली बेसिस पे आप चेक करना चाह रहे हैं, मॉनिटरिंग करना चाह रहे हैं कि आपने जो भी पैसा उठा रखा है मार्केट से उस पर कितनी इंटरेस्ट लाइबिलिटी आपकी बन सकती है पोटेंशियली। तो उस मॉनिटरिंग के लिए आप क्या कर रहे हैं, बस ये छोटी सी चीज़ कर रहे हैं। <laughs> हल्की हल्की लग रही है श्योर है, लेकिन कोई नहीं, चलता है इतना, इतना भी कमज़ोर नहीं पड़ना चाहिए हमें। Required to be collected 1,50,000 rupees. पहले टैक्स डिपॉजिट करो फिर गाड़ी लेके जाओ। Okay, in kind pay TDS 1,50,000 rupees and then take the car.
सर हीटर ऑन कर लो, <laughs> आवाज़ आएगी, ज़्यादा आवाज़ आएगी, कोई नहीं, थैंक्स फॉर द कंसर्न, लेकिन कोई नहीं, चल जाएगा। And show that Mister Govind had deposited the tax amount. Winning is in kind amount equal to TDS collected from the person. Let us say वो इंसान मना कर देता है, गोविंद कह देता है मैं डेढ़ लाख रुपए अपनी जेब से नहीं देने वाला, स्टिल आप गाड़ी देना चाहते हैं। अब मुझे बता दीजिएगा कितना टैक्स आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा सरकार को, कितना टैक्स आपको अपनी जेब से देना पड़ेगा, ये बताइए। बस लास्ट क्वेश्चन है मेरा आपसे with respect to this question. अगले क्वेश्चन पे तो जाएंगे, लेकिन इस क्वेश्चन के रिस्पेक्ट में मेरा लास्ट क्वेश्चन आपसे यही है कि अगर गोविंद मना कर देता है कि भाई साहब मेरे पास देने के लिए नहीं है डेढ़ लाख रुपए, आपको गाड़ी देनी है दो, नहीं देनी है मत दो, तो आप क्या करेंगे? आप गाड़ी के दरवाजे, टायर ये सब निकाल के दे देंगे, डेढ़ लाख रुपए की वर्थ की चीज़ निकाल के दे देंगे, या फिर अपनी जेब से पैसा देंगे सरकार को? और अगर जेब से देंगे तो कितना पैसा देंगे? ca final क्विक रिकैप ने बोला है डेढ़ लाख रुपए, विकी कहते हैं डेढ़ लाख, पू कहती हैं डेढ़ लाख। <laughs> आंसर बताइए मनमोहन। कोई नहीं, कोई नहीं। पूजा सेज डेढ़ लाख, रमेश डेढ़ लाख, प्रीत डेढ़ लाख, शालिनी सेज डेढ़ लाख। सबके आंसर गलत हैं, सबके, not even a single correct answer, not even a single correct answer. Srishti says डेढ़ लाख। मैं क्वेश्चन रिफ्रेज कर देता हूँ, दोबारा आपको सेम चीज़ रिपीट करके बता देता हूँ मैंने बोला क्या था। मैंने कहा गोविंद ने मना कर दिया है मेरे पास देने के लिए पैसे नहीं हैं, आप इस, इस इंसान को स्टिल पाँच लाख रुपए की गाड़ी देना चाहते हो, आपको अपनी जेब से कितना टैक्स सरकार को देना पड़ेगा? That is the question which I have asked. Dilip ने भी कहा है वन पॉइंट फाइव लाख रुपीस देने पड़ेंगे, अगेन इनकरेक्ट आंसर। स्वाति ने कहा है डेढ़ लाख, गलत आंसर। अच्छा, इतना कॉन्सेप्ट हिला हुआ है क्या? आप मेरी वेट कर रहे होते क्या मेरे क्वेश्चन बनाने की? <laughs> चलिए खैर कर लेते हैं, इसको डिस्कस कर लेते हैं। जब इतनी ही क्लैरिटी में दिक्कत हो रही है तो डिस्कस कर लेते हैं, बिकॉज ये दिक्कत जो मैंने आपको अभी बताई है ये तो किसी भी सेक्शन में आ सकती है। This is very generic. One one five three eight four, that might be the correct answer. One one five three eight four नहीं, डेढ़ लाख से ज़्यादा होगा कुछ ना कुछ, कम नहीं हो सकता। डेढ़ लाख से। अब पूरव ने सही आंसर दिया है ग्रॉसिंग अप करके, लेकिन फिगर निकाल के बताइए ना, तब पता चलेगा। मैं आपको बताता हूँ अमाउंट कितना होगा। पाँच लाख डिवाइडेड बाय सेवेंटी परसेंट, ये आपकी फिगर निकल के आ गई, minus five lakhs, and the answer which I am getting is two one four two eight five. इतना देना पड़ेगा अपनी जेब से, two one four two eight six कर देते हैं राउंड ऑफ करके, ये देना पड़ेगा अपनी जेब से। Two one four two eight six, बिल्कुल सही बोला रमेश ने, उन्होंने डेसिमल्स के साथ बता दिया है। That is what the correct answer is. इतना निकल के आएगा। हुआ क्या है समझ लीजिए।
पाँच लाख रुपए की गाड़ी मैं देने वाला हूँ, यहाँ पे कौन है? सुरेश। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहा हूँ, ध्यान से समझ लीजिए। समझना चाहेंगे या फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, कुछ भी कर सकते हैं। अगर आप क्वेश्चंस के माइंडसेट से आए हैं कि धड़ाधड़ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं तो वो कर लेते हैं। अगर बीच में कहीं पे जहाँ पे अटक रहे हैं उनके डिफिकल्ट इटरेशंस देखना चाहेंगे, different, uh, difficult and different versions देखना चाहेंगे क्वेश्चन के, तो वो भी कर सकते हैं। समझना चाहेंगे, समझो, समझाओ, रमेश <laughs> समझा दो सर, ठीक है, वही बेटर है, मतलब नहीं तो फिर फ़ायदा क्या है क्लासेस का। मुझे तो फर्स्ट टाइम पता चला। अच्छा वैभव, देखिए फर्स्ट टाइम इस चीज़ को देखिए और मज़े से समझिए कॉन्सेप्ट को, रटिएगा मत। आपको पाँच लाख की गाड़ी देनी है, फाइव लैक्स की कार, ठीक है जी, कहाँ पे पहुँचानी है? रमेश के पास पहुँचानी है। ये इंसान आपको वापस कुछ नहीं दे पाएगा। अगर इसने आपको डेढ़ लाख रुपए वापस दे दिए होते तो हम क्या बोल पाते? सोच के देखिए, आप मेरे पास आए, आपने कहा सर ये पाँच सौ रुपये, आपको तीन सौ रुपये की कोई मुझसे किताब लेनी थी, आपने मुझे पाँच सौ रुपये दिए, मैंने बदले में आपको दो सौ रुपये वापस दे दिए। आप क्या कहेंगे? आपका पाँच सौ रुपये का खर्चा हो गया? नहीं, आप कहेंगे आप तीन सौ रुपये का खर्चा हुआ। क्यों? मुझसे दो, दो सौ रुपये आपको वापस भी तो मिले। सिमिलर कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगाइए। सुरेश ने जब रमेश को पाँच लाख रुपए की गाड़ी दी और बदले में रमेश ने डेढ़ लाख रुपए दे दिए, वन पॉइंट फाइव लाख दे दिए, सुरेश का खर्चा कितने का हुआ? सारे के सारे स्टूडेंट्स बताइए, फाइव लाख रुपीस का या फिर किसी और अमाउंट का खर्चा कितने का हुआ? सारे के सारे ध्यान से आंसर करिएगा, because बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करके मैं लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछने वाला हूँ आपके कॉन्सेप्ट चेक करने के लिए, बहुत कॉम्प्लिकेट करके मज़े आ जाएंगे आपको अगर आप खुद सॉल्व कर पाएंगे तो, और खुद तभी सॉल्व कर पाएंगे जब इस चीज़ का आंसर देंगे जो मैं आपसे अभी पूछ रहा हूं। सुरेश का खर्चा कितने का हुआ होगा? Think about it and answer very properly. सबके सही जवाब आ रहे हैं, दिलीप मनमोहन गलत जवाब दे रहे हैं। सुरेश को पाँच लाख की गाड़ी देनी पड़ी लेकिन बदले में डेढ़ लाख रुपए मिल भी तो गए। तो नेट बेसिस पे कितना खर्चा हुआ है सुरेश का? सिर्फ और सिर्फ थ्री पॉइंट फाइव लाख रुपीस का। सुरेश के खर्चे की हम बात कर रहे हैं नेट बेसिस पे, मतलब रमेश के पास कितना पैसा पहुंचा है। चलिए मैं डिफरेंट तरीके से, अ, रीफ्रेज करता हूँ क्वेश्चन को, क्योंकि आपके दिमाग में आएगा सर ये डेढ़ लाख रुपए इसके पास थोड़ी आए, ये तो सरकार के पास चले गए हैं। ठीक है, आपका पॉइंट वैलिड है। मैं डिफरेंट तरीके से पूछता हूँ। बिल्कुल देखिए, वो मनमोहन ने लिख भी दिया उस चीज़ को। रमेश को कितने का फ़ायदा होगा नेट बेसिस पे? नेट बेसिस पे इसमें आएगा सबका ही आंसर निकल के आएगा सर थ्री पॉइंट फाइव लाख रुपीस का फ़ायदा होने वाला है रमेश को। पाँच लाख रुपए मिले, डेढ़ लाख रुपए देने पड़े, net benefit to Ramesh is three point five lakhs. मुझे बस इतनी सी चीज़ बता दीजिए कि टीडीएस काटने के बाद अगर हम परसेंटेज की बात करते हैं तो what percentage of the distributed amount should reach Ramesh? I will rephrase the question, what percentage of the distributed amount should reach Ramesh? What percentage of the distributed amount should reach Ramesh?
बस इतना सा ही जानना था मुझे। 70% बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। तो हमेशा आप आंसर देने के टाइम पे जब भी आपसे टीडीएस पूछा जाए ना, हमेशा पेई को देख लीजिएगा जिसके पास कुछ भी पैसा पहुंच रहा है। ये देखिए नेट बेस पे ले दे के कितना पैसा पहुंचा और जितना भी पहुंचा है वो आपको परसेंटेज पता है कितनी रिप्रेजेंट करता है। तो चलिए हम जल्दी से लिखना शुरू करते हैं। नेट बेसिस पे इसके पास 3.5 लाख पहुंचे हैं जो कि रिप्रेजेंट करते हैं कितने अमाउंट को, 70% ऑफ द टोटल अमाउंट को। तो मुझे जल्दी से टोटल अमाउंट बताएगा कोई कितना है? टोटल अमाउंट है 5 लाख रुपीस। क्या हम ऐसा बोल सकते हैं? बिल्कुल बोल सकते हैं। तो यहाँ पे ये सारी ट्रांजैक्शन होने की वजह से हम इन शॉर्ट क्या बोल पा रहे हैं कि 5 लाख रुपए डिस्ट्रीब्यूट करे हैं किसने, सुरेश ने, और रमेश के पास कितने पहुंचे हैं 3.5 लाख, और इनके जो बीच का डिफरेंस है 1.5 लाख रुपए, ये सरकार के पास पहुंच गया होगा। क्या एक्चुअली सब कुछ ऐसा हुआ है? बिल्कुल ऐसा हुआ है। इसने 5 लाख की डिस्ट्रीब्यूशन कर दी, इसकी जेब खर्ची कितनी निकल के आई, इसको जेब से कितना खर्चना पड़ा, 5 लाख रुपए। ठीक है, टोटली होल्ड्स ट्रू। रमेश के पास नेट बेसिस पे 3.5 लाख पहुंचने चाहिए थे, उतने ही पहुंचे हैं, और बीच का डिफरेंस सरकार के पास पहुंचना चाहिए था जो कि पहुंच जाएगा क्योंकि रमेश से पैसे कलेक्ट करते ही सुरेश को सरकार को देने होंगे। क्या सब कुछ इन लाइन आ गया है? बिल्कुल आ गया है। अभी तक किसी को कोई भी डाउट? हल्का सा कॉम्प्लिकेट करते हैं। अगर अभी तक कोई भी डाउट नहीं है तो यस लिख दीजिए, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट करते हैं। एंड फाइनली सबसे कॉम्प्लिकेटेड केस मैं आपसे पूछूंगा और आप ही आंसर देंगे, सही आंसर देंगे। अभी तक सब क्लियर हो गया है तो प्लीज़ यस लिख दीजिए। No doubt, perfect. Next case की तरफ बढ़ते हैं। मैंने आपको तरीका बता दिया है, तरीका ध्यान में रखिएगा। आपको रमेश के रिस्पेक्ट में देखना है। सबसे पहले देखिए नेट बेसिस पे फायदा कितना हुआ, आपको परसेंटेज पता है कितनी रिप्रेजेंट करता है, 100% अमाउंट निकाल लीजिए। दोनों के बीच में जो डिफरेंस होगा वो क्या होगा, वो टीडीएस पेबल होगा जो कि किसके पास पहुंचेगा, सरकार के पास पहुंचेगा। बस इतना सा काम करना है। अब गलत आंसर नहीं आना चाहिए किसी का। देखिए सुरेश, रमेश, मैंने आपको बताया इस इंसान को 12 लाख रुपए की, 12 लाख रुपए की गाड़ी दी जा रही थी और इसके पास वापस देने के लिए कोई भी पैसे नहीं थे। 12 लाख रुपए की गाड़ी लॉटरी में दी जा रही थी। अब ये 12 लाख रुपए की गाड़ी दी जा रही थी रमेश को। मुझे एक चीज़ बताइए, अगर आपको गाड़ी देनी पड़ेगी रमेश को, प्रोसेस अप्लाई करना शुरू करिए। नेट बेसिस पे रमेश को कितना फ़ायदा हुआ है, सारे के सारे स्टूडेंट्स मुझे आंसर बताएंगे। नेट बेसिस पे रमेश को कितना फ़ायदा हुआ है? Thanks for the appreciation Shirish. Is this 5 lakh rupees inclusive of GST value? GST पे टीडीएस नहीं कटता है, so this is not inclusive of GST value. अगर आप टीडीएस की बात करते हैं, आपको gst पे टीडीएस नहीं लगाना होता है, तो आप gst हटा के देखते हैं सारी वैल्यूज़ को, तब आपके आंसर्स निकल के आते हैं। ठीक है, आंसर कर दिया मैंने आपको।
11 लैक्स, 12 लैक्स, 12 लैक्स, 11 क्यों लिख रहे हैं भाई? पूरे के पूरे 12 लाख का ही तो फायदा हो गया। तो रमेश कुछ नहीं दे रहे अपनी जेब से, गलत आंसर्स दे रहे हैं, सारे के सारे गलत आंसर्स दे रहे हैं। नेट बेसिस पे कितना फायदा हो गया है? पूरे 12 लाख का फायदा हो गया है। क्यों? 12 लाख की गाड़ी पहुंच चुकी होगी रमेश के पास। रमेश को अपनी जेब से कुछ देना पड़ रहा है? नहीं, सुरेश देगा अपनी जेब से। तो नेट बेसिस पे रमेश को कितने का फायदा होगा? 12 लाख रुपए का फायदा हो जाएगा। वो गाड़ी चला रहा होगा अगले दिन से, ऐसा नहीं उसको अपनी जेब से कुछ देना पड़ा, सुरेश देगा अपनी जेब से पैसा सरकार को। तो ये 8.4 लैक्स किसी एक स्टूडेंट ने लिखा, सबने झड़िया लगा दी 8.4 लैक्स की। क्या कर रहे हैं ये? और ये देवदुलाल कहाँ से जाग के उठे हैं अभी? अभी कहाँ से मैक्रो मॉनिटरिंग आ गई? मैक्रो मॉनिटरिंग का क्वेश्चन 15 मिनट पहले हुआ था। कहाँ पे चल रहे हैं आप? लाइव पे क्लिक करिए, 5-6 बार क्लिक कर लीजिएगा <laughs> तब जाके पहुंचेंगे यहाँ पे आप। बिल्कुल 12 लाख रुपए का फायदा है। जिन्होंने स्टार्टिंग में 12 लाख बोला था उन्होंने सही आंसर दिया है। 8.4 लाख का फायदा नहीं है, उसको 12 लाख की गाड़ी मिल गई है अपनी जेब से, वो कुछ नहीं देने वाला, जो भी देना है सुरेश को देना पड़ेगा। तो नेट बेसिस पे 12 लाख रुपए का फायदा हो गया है रमेश को। और ये 12 लाख क्या रिप्रेजेंट करता है? 70% रिप्रेजेंट करता है। मैंने आपको क्या बोला था, रमेश को कितना फायदा हुआ है 12 लाख का, जो कि क्या रिप्रेजेंट करता है 70%। मतलब अगर टीडीएस के प्रोविजन से कंप्लाई करा है तो जो भी फायदा हुआ है रमेश को नेट बेसिस पे वो 70% रिप्रेजेंट करेगा टोटल अमाउंट का। और अगर 12 लाख रुपए 70% रिप्रेजेंट करता है तो टोटल अमाउंट कितना निकल के आ जाएगा? 12 lakh divided by 0.7, and the figure which I am getting is 1714286। This is the figure which is representing 100%। बस अब इन दोनों में मैं डिफरेंस निकालूंगा, कितना निकल के आया 514286। इतना टीडीएस होना चाहिए, इतना टीडीएस देना पड़ेगा अपनी जेब से किसको? सुरेश को। अगर दे देता है सरकार को इतना पैसा वो, तो हम मोटे मोटे तौर पे बोलेंगे क्या, सुनिएगा ध्यान से। हम कहेंगे सुरेश ने 17,14,286 रुपये का फायदा पहुंचाया है मिस्टर रमेश को। कैसे? 12 लाख की तो गाड़ी दे दी और उसके बिहाफ पे इतना पैसा टीडीएस का सरकार को दे दिया। दूसरी चीज़, इतना टीडीएस सरकार के पास पहुंचा है कहां से? सुरेश से। और तीसरी चीज़ हम बोलेंगे रमेश को नेट बेसिस पे 12 लाख का फायदा हो गया। क्या सब कुछ सही निकल के आता है? बिल्कुल सही निकल के आता है। अभी तक की सारी चीज़ें समझ आ गई हैं तो बता दीजिए येस और नो बोल के। शालिनी ने क्यों लिखा है, शालिनी किस चीज़ पे क्यों लिखा है, कौन से फिगर पे आप क्यों लिख रहे हैं, प्लीज़ बताइए, क्योंकि आगे मैं आपको एक बहुत डिफिकल्ट चीज़ पूछने वाला हूँ जो कि बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं होगी अगर आपने कॉन्सेप्ट समझ लिया है तो, तरीका समझ लिया है तो, अदरवाइज आंसर नहीं कर पाएंगे। बिल्कुल मिलेंगे ना वैभव। वैभव कह रहे हैं सर ऐसे तो गवर्नमेंट को एक्सेस पैसा मिल जाएगा, 30% के हिसाब से 12 लाख पे अगर ये काट के टीडीएस देता तो 30% के हिसाब से 3.6 लाख मिलते, अब 5.14 लाख मिल रहे हैं मोटे मोटे तौर पे। बिल्कुल एक्सेस फायदा मिलेगा भाई साहब। क्यों? रमेश के साथ भी तो, रमेश के पास भी तो एक्सेस फायदा पहुंचा है। अगर इस पे आप टीडीएस काट के देते रमेश को पैसा तो 3.6 लाख रुपीस कट के रफली 8 लाख रुपए के आसपास 8.4 लाख रुपीस का फायदा मिलता रमेश को। जब रमेश के पास नेट रिसीवेबल पैसा ज़्यादा हो गया है, मिलने वाला फ़ायदा ज़्यादा हो गया है, तो सरकार भी तो टीडीएस ज़्यादा ही कलेक्ट करेगी। इसमें कोई आपत्तिजनक चीज़ नहीं हो रही, कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है।
बिल्कुल समझ आ गया गुरुजी। वेट सर, मनमोहन बताइए किस चीज़ के लिए वेट करने के लिए कह रहे हैं? टीडीएस का बेनिफिट तो रमेश को मिलेगा। कौन मना कर रहा है रमेश को नहीं मिलेगा? लेकिन आप मुझे ये बताइए, ये जो मैंने स्टेटमेंट्स मारी, तीन स्टेटमेंट्स, पहली चीज़ सुरेश ने टोटल इतने का बेनिफिट रमेश को पहुंचा दिया, सत्रह चौदह two eighty six, five one four two eighty six सरकार के पास पहुंच गए, यानी कि इन दोनों का डिफरेंस, और नेट बेसिस पे, not gross basis, net basis पे बारह लाख रुपए का फायदा किसके पास आ गया है? रमेश के पास। क्या इन स्टेटमेंट्स में कोई दिक्कत है? सर सुरेश क्यों देगा टीडीएस? स्वाति सुरेश इसलिए देगा टीडीएस क्योंकि रमेश टीडीएस दे नहीं सकता और ये कैश है नहीं जिससे मैं काट के टीडीएस की पेमेंट कर दूं। ये गाड़ी है, या तो बारह लाख रुपए की गाड़ी दे सकता हूं या फिर नहीं दे सकता, इसमें कोई बीच का तरीका नहीं है कि काट के पेमेंट कर दूं। तो अगर मैं गाड़ी डिस्ट्रीब्यूट करना चाहता हूं, मैं अपनी जेब से डिस्ट्रीब्यूट करके कर दूंगा, और उस केस में मुझे एनालिसिस करना पड़ेगा मैं सत्रह लाख रुपए अपनी जेब से खर्चना चाह रहा हूँ या फिर नहीं खर्चना चाह रहा। अगर नहीं खर्चना चाह रहा मैं रमेश को मना कर दूंगा, मैं तुम्हें गाड़ी नहीं देता अगर तुम मुझे पैसे नहीं देते टीडीएस के, तो क्योंकि मुझे अपनी जेब से खर्चना पड़ जाएगा ये सब। लेकिन अगर मैं दरिया दिली दिखाता हूँ तो ये तरीका करके कि seventeen fourteen two eighty six total इतना एक्सपेंडिचर करके मैं ये बारह लाख रुपए की गाड़ी रमेश तक पहुंचा सकता हूं। परफेक्ट। अब लास्ट क्वेश्चन देखिए एंड सारे के सारे स्टूडेंट्स आंसर करिए, पता चल जाएगा कितनों को समझ आया है कितनों को नहीं समझ आया है। मैंने आपको बताया बारह लाख रुपए की, या फिर चलिए बारह रहने देते हैं, अब उन्हीं फिगर्स पे आ जाते हैं जो कि क्वेश्चन की फिगर्स थी। फाइव लाख रुपीज़ की कार थी, रमेश को देनी थी। रमेश को बोला गया डेढ़ लाख रुपए का टीडीएस तुम्हारा बनता है, गाड़ी से तो मैं काट नहीं सकता, डेढ़ लाख रुपए दे दो मैं सरकार को दे दूंगा। रमेश ने कहा डेढ़ लाख तो नहीं है मालिक, पचास हज़ार ले लो। सुरेश ने कहा बाकी एक लाख? रमेश ने कहा नहीं है, अब दे सकते हो गाड़ी इतने में तो दे दो, नहीं तो रहने दो। सुरेश ने कहा चलो ठीक है गाड़ी दे देता हूँ। अब हमें इतना तो पता है इसको अपनी जेब से कुछ ना कुछ टीडीएस देना पड़ेगा, कितना देना पड़ेगा ये आप मुझे बताएंगे। करिए कैलकुलेशंस, कितना टीडीएस सुरेश को देना पड़ेगा अपनी जेब से, अपनी जेब से, आउट ऑफ ओन पॉकेट। आपके दिमाग में आएगा सर ये पचास हज़ार भी सुरेश ही तो देगा। हाँ, लेकिन वो रमेश से मिल गया है। मैं कह रहा हूँ अपनी जेब से कितना पैसा देना पड़ेगा सुरेश को, ये बता दीजिए मुझे। थिंक अबाउट इट, आंसर निकालिए एंड आंसर करिए। आप भी निकालिए, मैं भी निकालता हूँ। <clears throat> ओके, मेरे पास एक अमाउंट निकल के आ गया है। हम्म, एंड इसमें से मुझे माइनस करना है। हम्म, ठीक है, आ गया मेरे पास आंसर। देखते हैं कितने सही आंसर्स हैं।
<laughs> Thanks for the appreciation Shirish, शौक शौक की बात है। प्लीज़ समझाइए देवदुलाल, समझाऊंगा तो मैं हूं ही, अभी कोशिश तो करिए, कुछ, कुछ तो फिगर्स निकालिए। <clears throat> मुझे पूरे स्क्रीन पे गलत आंसर्स भरे हुए मिल रहे हैं, भरे हुए। हाय धीरेन, पूरे स्क्रीन पे गलत आंसर्स भरे हुए हैं। अकेली अस्मिता हैं जिनका सही आंसर आया था, लेकिन बाकी पूरी भीड़ के गलत आंसर्स देख के वो डाउट में पड़ गई हैं कि पचास हज़ार ऐड करके तो नहीं बताना था। <laughs> नहीं होगा अस्मिता, आपने सही तरीके से इंटरप्रेट करा है, आप अकेली हैं पूरे के पूरे स्क्रीन में जिसने सही आंसर दिया, आप क्यों कंफ्यूज हो रही हैं फालतू में इधर उधर आंसर्स देख के। जस्ट because आप मेजोरिटी में फॉल नहीं कर रहे डज not mean आप गलत हैं। अपने आंसर्स पे डटे रहिए, आपने वो चीज़ नोट करी है, मतलब अच्छी चीज़ है वो। The correct answer is one four two eight five seven point one four, आगे डेसिमल्स में भी जाता है। I am great मुर्जा, आप बताइए आप कैसे हैं। The correct answer is this one four two eight five seven, one four two eight five seven. Vicky आप ये थोड़ा सा तो मिस हो गए, बहुत ज़्यादा मिस नहीं हुए, लेकिन इतना भी मिस हुए कैसे, हुए तो हुए कैसे। Most welcome. चलिए दोबारा प्रोसेस पे आते हैं। अगर आपने प्रोसेस में गलती नहीं करी होगी ना, आपका आंसर गलत आ ही नहीं सकता। देखिए मैंने आपको क्या बोला था, हमेशा ये सोचिएगा, देखिए वैसे क्वेश्चन बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, आप किसी भी अपने दोस्त से पूछ के देखिएगा जिसने ये वाले क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करे, उसका दिमाग घूम जाएगा कि क्या काटना है क्या नहीं काटना है। लेकिन अगर ये प्रोसेस अप्लाई करते हैं दिमाग में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। रमेश, नेट बेसिस पे कितना मिला है फ़ायदा रमेश को, सारे के सारे स्टूडेंट्स बताइए, नेट बेसिस पे कितना फ़ायदा मिल गया है रमेश को, कितना अमाउंट लिखूं यहाँ पे। सारे कंग्रेचुलेशन कंग्रेचुलेशन बोलना शुरू हो गए। <laughs> लल्लू लाल स्क्रीन पे देखो, स्क्रीन पे बिल्कुल सही जवाब है four point five lakh rupees, which again represents seventy percent अगर कायदे से टीडीएस काटा हो तो। तो ग्रॉस अमाउंट निकालना कितना मुश्किल है, कुछ भी नहीं है। Four lakh fifty thousand divided by seventy percent and the figure which I get is six four two eight five seven. बस ये मेरी फिगर निकल के आ गई किसकी, ग्रॉस अमाउंट की। ये आपका ग्रॉस अमाउंट है, ये आपका नेट अमाउंट है, एंड ग्रॉस माइनस नेट क्या निकल के आ जाता है, टीडीएस निकल के आ जाता है। तो टोटल मेरा टीडीएस कैसे निकल के आ जाएगा, six four two eight five seven में से मैं माइनस कर दूंगा four lakh fifty thousand, and the figure which I get is one nine two eight five seven, जो कि आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट करी भी कि इतना टीडीएस देना पड़ेगा। मैंने पूछा था कि कितना टीडीएस देना पड़ेगा, नहीं, मैंने पूछा था सुरेश को अपनी जेब से कितना टीडीएस देना पड़ेगा। 192857 में से पचास हज़ार रुपये तो रमेश ही दे रहे हैं, वो सुरेश को अपनी जेब से थोड़ी देना पड़ रहा है। सुरेश को अपनी जेब से कितना देना पड़ रहा है? 192857 माइनस फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ जो कि रमेश से आ जाएंगे, एंड फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ प्लस अपनी जेब के 142857 दोनों मिला के इतना TDS which is 192857 वो पहुंचा दिया जाएगा सरकार के पास। That is what the answer is. चलिए जी, इस क्वेश्चन से आपको वैसे लग रहा होगा हमने एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करा है, लेकिन ये बहुत हलवा क्वेश्चन था। हमने इतने हलवा क्वेश्चन से ऐसे ऐसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए जो कि पेपर में चार चार मार्क्स के भी आ सकते हैं। हमने जितनी भी इटरेशंस हो सकती थी इस क्वेश्चन की सारी की सारी प्रैक्टिस कर ली हैं। तो इसको बड़ा ही मान के चलिएगा, छोटा मत मानिएगा कि हमने कुछ खास प्रैक्टिस नहीं करी है। अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस कर लिया है जो कि सारे के सारे सेक्शंस में अप्लाई हो सकता है। जब भी आप इन काइंड डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं और टीडीएस काटने का जरिया नहीं है, या तो मिल जाए या फिर अपनी जेब से देना पड़ेगा। जब अपनी जेब से देना पड़ेगा, कितना देना पड़ेगा, निकालने का ये छोटा सा तरीका है। यहाँ पे आपको बेसिक सी चीज़ बताई गई है, डेढ़ लाख रुपए कलेक्ट कर लो, सरकार को दे दो। बट what if नहीं देता, वो वाली सिचुएशंस भी आपको पेपर में पूछी जाती हैं, उसके लिए मैंने, मैंने आपको तैयार कर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, विच इज दिस. सारे के सारे स्टूडेंट्स देखिए एंड आंसर करिए। ब्रेनस्टॉर्मिंग जी, most welcome Shalini, thanks for the appreciation Vaibhav. देखिए क्वेश्चन नंबर 6, ABC limited makes the following payments to mister X, जो कि एक कॉन्ट्रैक्टर है, किस चीज़ के लिए? कॉन्ट्रैक्ट वर्क के लिए ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 1920। इतनी इतनी पेमेंट्स करी गई थी, इन इन डेट्स पे करी गई थी। 1/3/2020 को पेमेंट करी गई है कितने की? 30,000 रुपीज़ की एक्स को करी गई है on account of a contract work. बताइए टीडीएस कटना चाहिए या फिर नहीं कटना चाहिए? छोटी सी चीज़ का दवा-, जवाब दे दीजिए, मैं तो बस इतना पूछना चाहता हूँ। बताइए, is the TDS deductible और नॉट? ऑलमोस्ट सबके ही सही जवाब है, टीडीएस काटने की ज़रूरत है। और क्यों है? माना ये इंडिविजुअल अमाउंट्स 30,000 रुपीज़ से एक्सीड नहीं कर रहे हैं, लेकिन जब आप एग्रीगेट देखते हैं इस डेट पे आके तो ये 1 लाख रुपए से एक्सीड हो गया है और दोनों लिमिट्स थी। एग्रीगेट में 1 लाख रुपए देखने होते हैं, इंडिविजुअली 30,000 देखने होते हैं। आप सबको सही प्रोविजन पता है। मैं आपसे एक छोटी सी चीज़ ट्वीक करके पूछूं, इस क्वेश्चन को अपना बना के पूछूं, टीडीएस कटेगा इस केस में, टोटल आपका निकल के आता है Twenty plus twenty five, forty five plus twenty eight plus three, ये आपका एक लाख तीन हज़ार रुपये निकल के आएगा if I am not wrong. और एक लाख तीन हज़ार पे आप पेमेंट किसको कर रहे हैं? To a contractor mister X, individual को पेमेंट कर रहे हैं तो एक परसेंट के रेट पे टीडीएस काटेंगे। तो आपका एक हज़ार तीस रुपये का टीडीएस निकल के आना चाहिए जो कि आपको काटना पड़ेगा। तो एक हज़ार तीस रुपये का टीडीएस आपको काटना पड़ेगा ये पेमेंट करने से पहले, लास्ट पेमेंट करने से पहले। That is what the correct answer is. अब मैं क्वेश्चन को हल्का सा ट्वीक करता हूँ, आंसर करिएगा मुझे, ठीक है जी। One thousand thirty rupees, correct correct, सही आंसर दे रहे हैं आप सारे के सारे। मैं हल्का सा चेंज करता हूँ क्वेश्चन को एंड, uh, थोड़ा सा सोचने दीजिए मुझे क्वेश्चन को ट्वीक करा कैसे जाए। देखिए मैं यहाँ पे एक और पेमेंट ले आता हूँ, कितने की? पच्चीस हज़ार रुपये की, या फिर लेटर से लेके आ जाता हूँ मैं ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ की। कब? थर्टीन्थ या फिर फोर्टीन ट्वेल्व नाइनटीन को करी गई थी। एक्स्ट्रा पेमेंट मैंने आपको बता दी है, और ये वाली जो पेमेंट है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी हज़ार रुपये की पेमेंट है, रुपीज़ वन थाउजेंड। दो चेंजेस करे मैंने क्वेश्चन में। पहली चीज़ एक पेमेंट इंट्रोड्यूस कर दी, और दूसरी ये जो थर्टी थाउजेंड की पेमेंट थी वन थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी को, उसको काट के मैंने थर्टी थाउजेंड से वन थाउजेंड पे लेके आ गया हूँ गिरा के। अब मुझे बताइए कौन सी डेट पे टीडीएस काटा जाएगा और कितने का काटा जाएगा, डेट एंड अमाउंट दोनों बताइएगा। सर you are shivering, अच्छा <laughs> ऐसा लग रहा है क्या वीडियो में? हो सकता है हल्का फुल्का, ठीक है जी, सेम ही रहेगा आंसर। विकी कहते हैं आंसर एग्जैक्टली सेम रहेगा, आंसर एग्जैक्टली सेम रहेगा। ओके, प्रणाम विनीत जी, प्रणाम। कौन सी डेट पे काटा जाएगा आप गलत बता रहे हैं। अब टीडीएस आपको यहीं पे काटना पड़ जाएगा फोर्टीन्थ दिसंबर को। क्यों? यहीं पे आपका अमाउंट पहुंच गया है एक लाख दो हज़ार, एक लाख रुपए एक्सीड हो गया था एक लाख रुपए से कौन सी डेट पे? इस पर्टिकुलर डेट पे। तो आपको एक हज़ार बीस रुपये का टीडीएस काटना पड़ेगा इस पर्टिकुलर डेट पे। That is what the correct answer is going to be. और उसके बाद जब आप यहाँ पे पेमेंट करेंगे उससे तो आप एक परसेंट काट ही लेंगे दस रुपये का। चलिए हल्की सी और ट्वीकिंग मुझे करने दीजिए इस क्वेश्चन में, and then let's see what the answer is. Let us से मैंने इस फिगर को कर दिया काट के लास्ट इटरेशन, बस लास्ट इटरेशन, उसके बाद आपकी क्लास खत्म। ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, और ये जो अमाउंट था, या फिर इसको कर लेते हैं ट्वेंटी सिक्स एट हंड्रेड, और इस वाले अमाउंट को मैं कर देता हूँ सेवन हंड्रेड रुपीज़, सात सौ रुपये की पेमेंट करी जा रही है। अब आंसर करिए, ये है सबसे खतरनाक version of this particular question, सबसे खतरनाक वर्जन।
कौन सी डेट पे टीडीएस काटना है, कितने अमाउंट का टीडीएस काटना है? फर्स्ट मार्च को काटना है, ओके, अमाउंट भी बताइए। निकेत कहते हैं एक हज़ार पाँच रुपये का टीडीएस काटना है, ओके। दिलीप ने भी कहा फर्स्ट मार्च को, प्रदीप ने भी कहा फर्स्ट मार्च को। आप जो भी कमेंट लिखते हैं उसी में अमाउंट साथ में लिखा करिए ताकि मुझे पता चले आप सही एनालिसिस कर रहे हैं या नहीं कर रहे। डेट के साथ अमाउंट भी बताइए। एक हज़ार पाँच का, एक हज़ार सात रुपये का, फर्स्ट मार्च को एक हज़ार पाँच। अच्छा जी, ये इतने सारे स्टूडेंट्स जो एक हज़ार पाँच कह रहे हैं। हाय संजय, एक स्टूडेंट ने सात सौ रुपये लिखे हैं। मुझे एक छोटी सी चीज़ बताइए भाई, एक हज़ार पाँच रुपये का टीडीएस सात सौ रुपये से कैसे काटा जा सकता है? मुझे पेमेंट ही सात सौ रुपये की करनी है, एक हज़ार पाँच रुपये का टीडीएस काटूं तो काटूं कैसे? कोई तरीका बताएगा? काट लूंगा मैं टीडीएस एक हज़ार पाँच का, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, काटूं कैसे? थिंक अबाउट इट एंड बताइए। शालिनी ने आंसर बदल दिया, मधु ने आंसर बदला है या फिर यही दिया है? मधु ने यही आंसर दिया है, सात सौ रुपये। ओके, क्रेडिट बेसिस, क्या क्रेडिट बेसिस, कैसे, क्या चीज़? थोड़ा स्माइलिंग फेस करिए, वाई सो सीरियस? <laughs> लीजिए, हाई राइस, हंस गया मैं। कोई हंसने वाली बात भी तो, ऐसे ही बेवजह हंसने वाले को जोकर बोलते हैं, कोई रीज़न दो हंसने का। क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आपसे, हंसते हंसते पूछूंगा ना, डर जाओगे क्या कर रहा है टीचर। <laughs> तो मौका आने दिया करो हंसने का। ओनली सेवन हंड्रेड रुपीज़ का काटा जाएगा। मैंने आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करी, आप कंफ्यूज हो गए। सात सौ का नहीं, पूरे एक हज़ार पाँच रुपये का टीडीएस काटना है। और कैसे काटना है? अरे भाई ये वही सिचुएशन तो है जो कि लास्ट क्वेश्चन में मैंने आपको दिखाई थी। उसमें काइंड में पेमेंट होने की वजह से दिक्कत हो रही थी, आप टीडीएस नहीं काट पा रहे थे। यहाँ पे अमाउंट कम होने की वजह से दिक्कत हो रही है, टीडीएस नहीं काट पा रहे हैं। यहाँ पे एग्जैक्टली वही आपका आंसर रहने वाला है जो कि पिछले केस में था। और क्या था पिछले केस में आंसर? जैसे हम पिछले केस में कह रहे थे कि भाई साहब तुम जो हो रिसिपिएंट ऑफ द मनी, वो शॉर्टफॉल को पे करो, यानी कि एक हज़ार पाँच रुपये का टीडीएस कटना चाहिए था ना, तो तीन सौ पाँच रुपये मैं रिसिपिएंट से मांगने वाला हूँ कि भाई साहब तू दे दे, क्योंकि तुझे मेरे, अ, मेरे को जो पैसा कलेक्ट करना है वो सात सौ रुपये प्लस तीन सौ पाँच, इतना पैसा कलेक्ट करके सरकार को देना है।
या तो तू पेमेंट कर दे तीन सौ पाँच रुपये की, नहीं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे अपनी जेब से टीडीएस देना पड़ेगा। कैसे? ग्रॉसिंग अप करके। आइदर विच वेज टीडीएस तो डिपॉजिट करना पड़ेगा। Just because the payable amount is coming out to be less than the TDS which is to be deductible does not mean सरकार अपना टीडीएस छोड़ देगी। टीडीएस तो वो लेके रहेगी। तो ये ट्रांजैक्शन करने के लिए मुझे ऐसा करना ही पड़ेगा, नहीं तो मैं तेरे से गुड्स या सर्विसेज नहीं खरीद पाऊंगा। तो पूरे साल के दौरान मल्टीपल गुड्स आपने खरीदे होंगे उस इंसान से। ये पहली बार होगी जब आप सात सौ रुपये के गुड्स खरीद रहे होंगे उस इंसान से, और गुड्स खरीदने के लिए वो आपको पैसे देगा। सुनने में अटपटा लगेगा कि दे भाई गुड भी दे और उसके साथ साथ तीन सौ रुपये वो भी मुझे दे, लेकिन income tax act में ऐसी चीज़ें होती है। तो इसको अपने हिसाब से अपने लिए वो इंसान हादसा मान के भूल सकता है इस इंसिडेंट को, लेकिन ट्रांजैक्शन करनी है तो देने ही पड़ेंगे जेब से तीन सौ पाँच रुपये, नहीं तो इस इंसान पे जिसने पेमेंट करनी है उसके ऊपर ग्रॉस बेसिस पे लाइबिलिटी निकल के आ जाएगी, द सेम वे जैसे हमने पिछले केस में देखा था। And I am pretty sure कोई भी स्टूडेंट गलत लाइबिलिटी नहीं निकालेगा, अगर निकालने की बारी आई तो। <laughs> ज़रूर कटने कटाने का सेशन चल रहा है टीडीएस का जी। अच्छा वैसे चलिए पूछ ही लेता हूँ, इस केस में अगर अपनी जेब से देना पड़ा पैसा कितना देना पड़ेगा? देखते हैं, आंसर करिए। अगर इस केस में एबीसी लिमिटेड जब पेमेंट करने वाली थी मिस्टर एक्स को सात सौ रुपये की पेमेंट करनी थी, एक हज़ार पाँच का टीडीएस काटना था, वो इंसान मना कर देता है मैं तुम्हें कुछ भी पैसा नहीं दे सकता और ट्रांजैक्शन कर लो, मुझसे गुड्स खरीदना चाह रहे हो कर लो, खरीद लो, मैं तुम्हें अपनी जेब से कोई भी पैसा नहीं दे सकता, ये सात सौ रुपये रखना चाहते हो रख लो, मुझे पेमेंट मत करना, गुड्स लेके चले जाओ, बट अपनी जेब से तीन सौ पाँच रुपये तो नहीं देने वाला मैं। उस केस में अपनी जेब से इस इंसान को यानी कि एबीसी लिमिटेड को कितना पैसा पे करना पड़ेगा सरकार को? मैं एक रुपये भी नहीं दूंगा। <laughs> ये आप किसके बिहाफ पे कह रहे हैं अंकित? एक्स के बिहाफ पे कह रहे हैं या फिर एबीसी लिमिटेड के बिहाफ पे कह रहे हैं? मोस्ट वेलकम मोहित। बताइए, लास्ट चीज़ आंसर करिए फिर आप जा सकते हैं। कितना पैसा देना? देखिए अस्मिता गलत आंसर दे दिया, पिछले क्वेश्चन में आपने सही आंसर दे के यहाँ पे गलत आंसर दे दिया। सोच के देखिए, जब उस इंसान को, रिसिपिएंट को तीन सौ पाँच रुपये देने पड़ रहे थे, क्या ग्रॉसिंग अप करके आपको भी तीन सौ पाँच रुपये देने पड़ेंगे? कुछ ना कुछ तो ज़्यादा ही देना पड़ेगा ना, इतना तो हम खुद से ही समझ सकते हैं। तीन सौ पाँच बिल्कुल गलत जवाब है। That's the wrong answer. Let me just check what the correct answer is. Okay, मेरे पास करेक्ट आंसर आ चुका है एंड अकेले मुझे स्क्रीन पे दिख रहे हैं दिलीप जिन्होंने सही आंसर दिया है, बाकी सबके गलत आंसर है।
कैसे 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 प्रीत बताइए किस तरीके से लिंक नहीं हो रहा? अस्मिता का भी अब सही आंसर निकल के आ गया है। <laughs> शक्ल ही ऐसी है मेरी, हाई राइज। <laughs> मेरे एक्सप्रेशंस को दोष मत दीजिए, मेरी शक्ल ही ऐसी है। <laughs> The correct answer is 308.8. Again, the same analysis that you have to run through from this particular, uh, point of view, from this particular case. वही चीज़ करनी है हमें। ये जो रिसिपिएंट था of the payment mister X, इसको कितने का फायदा हो गया? 305 रुपये ओरिजिनली इस इंसान को देने चाहिए थे, अब इसको कुछ नहीं देना पड़ रहा। क्यों इसने मना कर दिया, मैं तो नहीं दूँगा, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है तुझे 305 रुपये देना, मैं नहीं देने वाला। ये क्वेश्चन थोड़ा और डिफिकल्ट है पिछले केस से। क्यों? पिछले केस में आपको एक्चुअली रिसिपिएंट के पास कुछ ना कुछ नेट बेसिस पे आता दिख रहा था, यहाँ पे तो वो आता भी नहीं दिख रहा, इसीलिए लगता है जीरो रुपीज़ मिले हैं पेई को। तो अब क्या किसको एक्सट्रैपोलेट करूँ, किसको 70% मानूँ? आपको 70% मानना पड़ेगा किसको, इस 305 रुपये को, जो कि इस इंसान को देने पड़ रहे थे, अब नहीं देने पड़ रहे क्योंकि इसने मना कर दिए। तो ये 305 रुपये सीधा सीधा क्या हो जाएगा, इस इंसान का फायदा हो जाएगा। ठीक है जी, 305 रुपये को हम क्या करेंगे, हम सीधा सीधा एक्सट्रैपोलेट करके देखेंगे कैसे। ये 70% है और अगर ये आपका 70% है तो 100% आपका अमाउंट क्या निकल के आ जाएगा, 308.08। 100% आपकी ये फिगर निकल के आ जाएगी और इतनी ही फिगर किसको देनी पड़ेगी, ए बी सी लिमिटेड को देनी पड़ेगी, पूरा का पूरा 100% अमाउंट। हमने सिर्फ अब इसको एक्सट्रैपोलेट करके देख लिया फिगर कितनी निकल के आई है। ये नहीं समझ में आता पूजा, इसको थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा तब जाके दिमाग में अच्छे से बैठेगा। अच्छा, ये मैंने गलती से 70% लिख दिया, फिगर मैंने सही निकाली थी, 70% बोलते बोलते आपको पिछले केस से रिलेट करके गलत लिख दिया। 99% बिल्कुल सही बात है, 1% के रेट पे टीडीएस काटना था ना, सो दिस शुड बी 99% जो भी नेट बेसिस पे रिसीव हुआ है एसएससी को। तो हम उसको 99% से डिवाइड करेंगे, हमारे पास टोटल फिगर निकल के आ जाएगी कि कितना पैसा देना पड़ेगा इस इंसान को, एबीसी लिमिटेड को। गुड नाइट मनमोहन, आप जा सकते हैं, क्लास हमारी खत्म हो चुकी है। जिनको भी मनोज सर की क्लास ज्वाइन करनी है सारे के सारे स्टूडेंट्स जा सकते हैं, बस शेड्यूल देख लीजिए। TDS, TCS and advance tax तीनों के तीनों हम करने वाले हैं डेली बेसिस पे, फ्राइडे सैटरडे संडे को। फिर मैट उठाएँगे, उसके बाद total income and then transfer pricing. आने वाली क्लासेस में अलग अलग चैप्टर्स भी उठाते रहेंगे। एंड मैंने आपको सब्सक्राइब करने का तरीका भी बता दिया है, साहिल सी एक छोटा सा कोड है, अगर फ्री क्लासेस आप देखना चाहते हैं अनअकैडमी पे, यही कोड आपकी क्लासेस को अनलॉक कर देगा, और अगर पेड क्लासेस लेना चाहते हैं तो आपको 10% डिस्काउंट फेच करवा देगा। दैट्स अबाउट इट। इसी क्वेश्चन में किसी को और भी कोई, कोई भी अगर डाउट्स हैं तो आप पूछ सकते हैं। Most welcome Preet, I am glad कि आपको अच्छा लगा।
अच्छा सारे के सारे स्टूडेंट्स एक और चीज़ देखिए, एक और चीज़ देखिए, बहुत मज़ेदार चीज़ निकल के आई है। Good night Shalini, most welcome, thanks for the appreciation. सारे के सारे स्टूडेंट्स एक और चीज़ देखिए, हाँ भाई हाँ, CA Final quick recap change कर दूंगा मैं डेज को, क्या फ़र्क पड़ रहा है आपको, डेट्स तो पता है ना, मुझे पता है डेज गलत है वहाँ पे। यहाँ पे देखिए एक और एनालिसिस निकल के आया। पिछले क्वेश्चन में भी हमने जो इतना बड़ा प्रोसेस अप्लाई करा था, जब मैंने आपसे पूछा था सुरेश को अपनी जेब से कितना पैसा देना पड़ेगा, हमने क्या करा था, हमने देखा नेट बेसिस पे रमेश को कितना मिला, पाँच लाख माइनस पचास हज़ार, फोर पॉइंट फाइव लाख रुपीज़। इसको सेवेंटी परसेंट से डिवाइड करा, मेरे पास फिगर निकल के आई six four two eight five seven, दोनों का डिफरेंस निकाला, मेरे पास फिगर निकल के आई one nine two eight five seven, जो कि टीडीएस निकल के आ गया, जिसमें से मैंने पचास हज़ार रुपये माइनस करे तो मेरे पास फाइनली निकल के आया कि सुरेश को कितने अपनी जेब से पैसे देने पड़ेंगे। कोई और स्टूडेंट क्या मुझे कोई ऑल्टरनेटिव फॉर्मूला बता सकता है जिससे हम जल्दी से निकाल सकते हैं कि सुरेश को कितने पैसे देने पड़ेंगे टीडीएस के नाम पे? ऑल्टरनेट फॉर्मूला अभी अभी अप्लाई करा हमने इस वाले क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चंस के साथ साथ नए नए फॉर्मूलाज बनते रहते हैं। आपको अभी भी मुझे वही चीज़ बतानी है कि सुरेश को अपनी जेब से कितने पैसे देने पड़ेंगे, बट इतना बड़ा तरीका नहीं, छोटा सा एक फॉर्मूला लिख के बता दीजिए, आपका आंसर निकल के आ जाएगा। कुमार सानू, वही जो अभी इस क्वेश्चन में हमने अप्लाई करा है ना, सेम चीज़ मैं आपको यहाँ पे अप्लाई करके दिखा रहा हूँ, ज़्यादा अच्छे से दिमाग में बैठेगी। Thanks for the appreciation high rise. 4.5 lakhs divided by 70%, गलत जवाब कुमार सानू, गलत जवाब। शालिनी, गलत जवाब। विक्की, गलत जवाब। This is not what I am, uh, thinking कि आपको ये बोलना है। हम्म। अभी अभी तो अप्लाई करा है। Thanks for the appreciation Kushal, अभी तो अप्लाई करा है लेटेस्ट क्वेश्चन में। देवदुलाल अलग ही दुनिया में चल रहे हैं, अभी भी 15 मिनट पीछे चल रहे हैं। वो मैंने टीडीएस का क्वेश्चन पूछा था ना वन नाइन्टी फोर सी का, देखिए अभी, अ, उनका देवदुलाल का उस वाले क्वेश्चन का आंसर आ रहा है कि वन थ्री ट्वेंटी ट्वेंटी को टीडीएस काटा जाएगा, आंसर सेम होगा। <laughs> देवदुलाल लाइव पे क्लिक कर लीजिएगा अगले सेशन से, आप बहुत पीछे चल रहे हैं। 1 lakh divided by 70%, that is what the correct answer is, and this is what I was looking for. Great one Poo, great one. पू ने करा क्या है समझिए सारे के सारे स्टूडेंट्स। पू ने सोचा ये सारी चीज़ें ना एक पल को साइड रखो, मुझे ये बताओ 5 लाख रुपए की गाड़ी दी जा रही थी सुरेश के द्वारा रमेश को, तो कितना पैसा इसको देने की ज़रूरत थी? 1.5 लाख रुपए की देने की ज़रूरत थी। पूरे के पूरे 1.5 लाख रुपए दे देता, कोई दिक्कत नहीं आती, हम 5 लाख की गाड़ी बिंदास दे सकते थे इस इंसान को। इसने दिए कितने पैसे? 50,000 रुपए दिए हैं, तो इसको वैसे कितने का फ़ायदा हो गया है? जितने पैसे इसने नहीं दिए उतने का फ़ायदा हो गया है, यानी कि 1 लाख रुपए का, 1 लाख रुपए का फ़ायदा हो गया है इसको। इतना ही टीडीएस दे देता तो सुरेश को कुछ देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब सुरेश को कुछ ना कुछ टीडीएस देना पड़ेगा, 1 लाख से ज़्यादा ही देना पड़ेगा। छोटा सा प्रोसेस करिए, 1 lakh divided by 70% and the figure that you will get is this. इतना पैसा सुरेश को अपनी जेब से देना पड़ेगा क्योंकि रमेश ने नहीं दिया।
तो हम मानेंगे अगर आपने इतना पैसा दे दिया तो नेट बेसिस पे रमेश को आप लाख रुपए का फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। इतना एक्स्ट्रा पैसा देके इतना लाख रुपए का एक्स्ट्रा फ़ायदा पहुंचा सकते हैं आप रमेश को। प्रोसेस समझ आया? पाँच लाख रुपए की गाड़ी तो दे ही रहे थे, डेढ़ लाख रुपए वापस मिल ही रहे थे, लेकिन एक लाख रुपए का एक्स्ट्रा फ़ायदा पहुंचाना है रमेश को तो आपको ग्रॉस बेसिस पे इतना पैसा और देना पड़ेगा किसको? सरकार को। क्या समझ आया? यस और नो? मोस्ट welcome to. बिल्कुल सही चीज़ पकड़ी उन्होंने। और अगले क्वेश्चन में भी हमने एग्जैक्टली वही चीज़ करी थी आईसीआई के क्वेश्चन में। देखिए हमने क्या कहा था, यहाँ पे एक हज़ार रुपये, एक हज़ार पाँच रुपये आपको काटने थे, सात सौ रुपये की आपको पेमेंट करनी थी, वो इंसान को तीन सौ पाँच रुपये आपको कायदे से देने चाहिए थे, लेकिन वो देने से मना कर रहा है। तो उसको अगर आप तीन सौ पाँच रुपये का फ़ायदा पहुँचाना चाहते हैं तो आपको कितने पैसे ग्रॉस बेसिस पे सरकार को देने पड़ेंगे टीडीएस के नाम पे? Three zero five rupees divided by ninety nine percent, and that is what my answer is going to be. मुझे उस पूरे प्रोसेस में पढ़ना ही नहीं पड़ा। आपने नोटिस करा, मैंने वो सब नहीं करा कि कितना टोटल पैसा पहुंच गया था, सेवेंटी परसेंट उसका निक-, उसको सेवेंटी परसेंट से डिवाइड करो, हंड्रेड परसेंट निकालो, दोनों फिगर्स को माइनस करो, कुछ नहीं। नेट फ़ायदा डिवाइडेड बाय नेट वाली परसेंटेज, आपके पास टोटल आ जाएगा कि ग्रॉस बेसिस पे कितना देना, देना पड़ेगा देने वाले को। That's about it. दोनों में से आप कोई भी फॉर्मूलाज को यूज़ कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि पेपर में आपसे पूछा क्या गया है। आपके कैलकुलेटर से बूम बूम की आवाज़ आ रही है, बे बूम बूम की आवाज़ <laughs> आती होगी भाई। आपके सारे लेक्चर्स इसके यूट्यूब पे हैं या फिर अनअकैडमी पर? किसकी बात कर रहे हैं आप? इसके लेक्चर्स मतलब इनकम टैक्स की बात कर रहे हैं, टीडीएस की बात कर रहे हैं, किसकी कर रहे हैं? क्या ये ca final की क्लासेस हैं? जी राहुल, ये ca final लेवल की क्लासेस हैं। क्लास आपको लेक्चर <laughs> क्या बात है चिन्मय, जल्दी सीख जाएंगे आप, अपनी बाली उम्र में टैक्सेशन सीख जाएंगे। <laughs> गुड नाइट, गुड नाइट। चलिए बाय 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 बाय। ज्वाइन कर सकते हैं आप मनोज सर के सेशन को, बहुत शानदार तरीके से कॉस्टिंग पढ़ाने वाले हैं वो, आप एंजॉय करेंगे। चलिए कल के लेक्चर में मिलेंगे जिसमें हम TDS, TCS, advance tax उसके क्वेश्चंस को कंटिन्यू करने वाले हैं और हर क्वेश्चन में देखेंगे क्या क्या नई नई ट्रिक्स निकल के आ सकती हैं to solve the complicated questions जो भी इन क्वेश्चन से बन के पेपर में आ सकते हैं। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। Take care of yourself, good night, bye bye.